जी प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। और प्यारे बच्चों, आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ क्लास अलेवेंथ का चैप्टर नंबर थर्ड। कौन सी क्लास का है? क्लास अलेवेंथ है ना। यहाँ पर क्लास अलेवेंथ लिखना रह भूल गया मैं, ठीक है बच्चों। एकदम फ्रेश चैप्टर है, कोई बात नहीं। अगर आपने अभी तक चैप्टर फर्स्ट और सेकंड नहीं पढ़ा तो कोई दिक्कत नहीं, आप चैप्टर थर्ड पढ़ सकते हैं, ज़्यादा कोई समस्या नहीं आने वाली आपको। बिल्कुल वो तो ऐसा था ना, अगर हमने चैप्टर फर्स्ट नहीं पढ़ा तो सेकंड चैप्टर अभी बहुत ही मुश्किल से समझ आता फिर आपको। पर चैप्टर थर्ड ऐसा नहीं है। चैप्टर थर्ड के लिए क्या चाहिए आपको, बस थोड़ा थोड़ा क्लास टेंथ का जो आपने बेसिक नॉलेज था ना, वो आना चाहिए आपको, है ना। क्लास टेंथ में आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी थी ना, वही साइन कॉस टेन, बस थोड़ा थोड़ा वो आपको आना चाहिए। बाकी तुम दोबारा आज, बाकी तुम दोबारा इस, इसमें पूरा रिवीजन कर देंगे। बच्चों जैसे कि आप जानते हैं कि हम ना आ, क्लास इलेवन का चैप्टर फर्स्ट और सेकंड पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर नहीं देखे और आप देखना चाहते हो तो जो हमें आज जो आज की वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन तभी तमाम लेक्चर्स का आपको पूरा रिकॉर्ड मिल जाएगा। सभी लेक्चर्स में आपको मिल जाएंगे सारे के सारे चैप्टर फर्स्ट के और चैप्टर सेकंड का, क्योंकि मैंने चैप्टर फर्स्ट और सेकंड का एक प्ले लिस्ट बना रखा है। प्यारे बच्चों, चैप्टर थर्ड यानी trigonometric function, ये ऐसा चैप्टर है बेटा, ट्रिग्नो, ये ऐसा टॉपिक है, ये ऐसा चैप्टर कहें कि ये पढ़ने के बाद इसकी रिक्वायरमेंट ना आपको अलेवेंथ के जो बाकी चैप्टर्स हैं वहाँ पढ़ने वाली है। यानी इस चैप्टर को समझना बहुत ही आवश्यक है। जो उसके बेसिक चीज़ हैं, जो उसके कुछ फॉर्मूलाज हैं, उनको समझना बहुत ही आवश्यक है। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, बाकी चैप्टर्स में काम आएगा आएगा, साथ साथ पूरे ट्वेल्थ में तो मैं ये कहूँ कि पूरे ट्वेल्थ के तो आधे मैथ में ट्रिग्नोमेट्री भरी पड़ी है कि आपके sine cos tan theta मीटा रीटा ये सारा भरा भरा पड़ा है। तो अगर आप क्लास टेंथ में थोड़ा सा आप भूल गए थे या सीख नहीं पाए, कोई टेंशन नहीं, आप क्लास अलेवेंथ में एकदम सही से पढ़ेंगे, एकदम मन लगा के पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए सर शुरुआत करते हैं इसके बेसिक की। बेसिक क्या, वन बाय वन चीज़ों की हम बात करेंगे। तो बेटा हमारे पास होता है, नाम लिखा है trigonometric function. ट्रिग्नोमेट्री यानी कि हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, बीजगणित।
है ना, हिंदी में इसको ट्रिग्नोमेट्री। तो आपने देखा, जैसे देखा था बेटा ट्राई, है ना, ट्राई का मतलब होता है तीन, थ्री, ट्राई का मतलब होता है थ्री, यानी कि तीन, और मैट्रिक मतलब ना, है ना, ट्रिग्नो, ठीक है, ट्राई मतलब तीन, ठीक है, और जो हमारे पास है ट्रिग्नोमेट्रिक का, है ना, इसका मतलब होता है हमारे पास ट्राई का मतलब तीन और ट्रिग्नो, है ना, ट्राई मतलब तीन और गोनो मतलब होता है हमारे पास क्या बेटा, साइड्स, यानी तीन साइड्स। और तीन साइड किसमें होती है सर? तीन साइड किसमें होती है? एक राइट एंगल ट्रायंगल में होती है। तीन साइड किसमें होती है? तीन साइड तो सब में होती है, पर जैसे हम ना क्लास टेंथ में हमने सीखा था कि हमारे पास कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, मान लो ए बी सी, है ना, तो इस पर हम कुछ रिलेशन निकालते थे सर, है ना, बिल्कुल सर निकालते थे। अब प्यारे बच्चों थोड़ा सा इसको देखिए आप। आप सबसे पहले बात करेंगे वन बाय वन बात करेंगे हम, क्योंकि हमें ना जिन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है उनके बात करेंगे हम। तो सबसे पहले बेटा बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ना हम पहले जो चेक करना पड़ेगा हमें कि हमारे पास डिग्री क्या होता है, हमारे पास रेडियन क्या होता है, क्योंकि जो हमारे पास एक्सरसाइज 3.1 है वहाँ पर हमें पता होना चाहिए डिग्री क्या होता है, थीटा क्या होता है। अभी तक डिग्री क्या है, थीटा क्या है, पाई क्या होता है, इसके बारे में हमने इतना बेसिक नहीं सीखा था। अब चलो वन बाय वन चीज़ों को हम सीखेंगे। देखिए प्यारे बच्चों, आ, मैं लेट करके चल रहा हूँ, मान के चलो लेट क्या करना है यहाँ पर, ठीक है जी। एक बेटे यहाँ हम पेन, थोड़ा सा पेन की दिक्कत आ गई, हाँ मैं बात कर रहा बेटे मेरे पास एंगल है। सबसे पहले बात करेंगे एंगल की, बड़े बात कैसे करेंगे एंगल की, कि एंगल क्या होता है। तुम बोलोगे सर ये तो आप क्लास सिक्स में आ गए, ये एंगल के बारे में क्यों बात कर रहे हो आप? तो बेटा ये एंगल ना आपका बेसिक है इसका, चैप्टर थर्ड का एंगल क्या होता है ना, वो आपने सुना होगा ना बचपन में, साठ डिग्री एंगल, तीस डिग्री एंगल, चालीस डिग्री एंगल, है ना, वो एंगल सुना है, ये वही एंगल है कहीं ना कहीं, एक तरह का वही एंगल है एक तरह का। इनके बारे में डिस्कस करेंगे, वही एंगल है। अब ये एंगल होता क्या, ये एंगल होता क्या, तो इसके बारे में देख लेते हैं। देखो बेटा एंगल का मतलब ये होता है प्यारे बच्चों, अगर एंगल की बात करें, अगर एंगल को डिफाइन करें, जैसे कि हमने बचपन में पढ़ा था कि एंगल क्या होता है, मतलब एंगल का अगर इसको डिफाइन करें तो इसको बोल सकते हैं कि angle, angle is a measure, angle is a, है ना, angle is a measure of rotation, angle is a measure of rotation of a given ray, of a given ray, of a given ray about, about its About its initial point, about its initial point. मैं आ रहा हूँ बेटा इस पर ना, समझा रहा हूँ मैं। Angle is a measure of rotation of a given ray about it initial point. मतलब क्या है देखो, जैसे प्यारे बच्चों अगर मैं आपके सामने एक एंगल बनाता हूँ, ये मैंने आपके सामने मैंने एंगल बनाया, ठीक है, क्या बनाया मैंने आपके सामने, एक एंगल बनाया। अब देखो बच्चों, मान लो मैंने इसका नाम बोल दिया, इसका नाम मैंने मान लिया ए है, इस पॉइंट का नाम ए है, इस पॉइंट का नाम बी है, इस पॉइंट का नाम सी है। तो बी सी एक रे है और बी ए भी एक रे है। अब ना होता क्या है कि स्टार्टिंग में एक होता है मेरे पास, मान के चलो ये इनिशियल रे था, मेरे पास इनिशियल रे था, मतलब ये इनिशियल साइड था, ठीक है, इसे बोलता हूँ इनिशियल साइड, ये मेरे पास इनिशियल साइड था। अभी कह रहा है कि angle is a measure of rotation, angle is a measure of rotation. Angle क्या मापता है, रोटेशन माँगता है of a given ray about its initial point. कह रहा है एंगल इस बात को, इस बात को मेजर करता है कि कोई भी रे अपने इनिशियल पॉइंट पर, ये जो बी सी नाम की रे थी ये शुरू कहाँ से हुई थी, बी से हुई थी। बी सी नाम के रे शुरू कहाँ से हुई थी, बी से हुई थी। तो कह रहा है कि जो हमारा रे होता है वो इस बात को मेजर करता है कि कोई भी रे अपने इनिशियल पॉइंट से कितना घूमी है, अपने इनिशियल पॉइंट से कितना घूमी है। देखो पहले एक लाइन थी बी सी, लाइन नहीं बोलेंगे इसको, रे बोलेंगे। पहले बी सी एक रे थी, अभी थोड़ा सा ऐसा ना, पहले बी सी एक रे ऐसे थी, ऐसे थी, अभी घूमते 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 यहाँ पहुँच गई, है ना। तो घूमते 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 यहाँ पहुँच गई, तो घूमते घूमते यहाँ पहुँच गई ना, तो इसको बोलेंगे टर्मिनल साइड या टर्मिनल रे बोल सकते हैं इसको, टर्मिनल रे बोल सकते हैं इसको, इसको बोलेंगे टर्मिनल साइड। अब ये कहता है angle is measure of rotation of a given ray about its initial point. मतलब एंगल इस बात को मेजर करता है, जो हमारा एंगल होता है वो इस बात को मेजर करता है कि जो हमारी कोई भी इनिशियल रे है वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कितना घूमा है। क्या बोला मैंने, एंगल इस बात को मेजर करता है कि कोई भी रे अपने इनिशियल पॉइंट से कितना घूमा है। तो कहीं ना कहीं ये कहाँ को घूमा सर, ये रे पहले ऐसे थी तो रे कहाँ को गई, ऊपर को गई, ऊपर को गई ना, तो ऐसे गई सर, ये ऐसे गई है, ठीक है, ऐसे बोल सकता हूँ। तो ये इस मैंग, ये थी कि बेटे किसके डेफिनेशन, ये छोटी सी डेफिनेशन थी बेटे किसकी, हमारी ये थी डेफिनेशन किसकी, एंगल की, ठीक है। अब बहुत सारे एंगल्स आपने देखे, देखे भी है, बनाए भी है, है ना, बहुत टाइप से एंगल होते हैं, अक्यूट एंगल, ऑब्ट्यूस एंगल, पर यहाँ पर उनकी बात नहीं करेंगे हम, पर एंगल का छोटा छोटा बेसिक चीज़ देखेंगे, मतलब एंगल का वो चीज़ देखेंगे जो हम पहले नहीं पढ़ पाए थे, जिनके बारे में हम पहले नहीं पढ़ पाए थे। पहले हमने ओनली ओनली एंगल पढ़ा था। क्या हमने इससे पहले ये पढ़ा था कि हमारा एंगल पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है? नहीं, पर अब पढ़ेंगे कि हमारा एंगल पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अब देखो बेटा, यहाँ पर मैंने कहा ना दो चीज़ हमारे पास होती है, मैं दो चीज़ आपको लिखना यहाँ पर भूल गया, जो तो हमारे बेसिक चीज़ थी। क्या था बेटा हमारे पास? एक होता है बेटा, मैंने आपको बताया ना, हमारे इनिशियल साइड, इनिशियल साइड या इनिशियल रे इसको बोल सकते हैं, है ना। एक आता है हमारा, एक होता है हमारे पास इनिशियल साइड। इनिशियल साइड क्या होता है बेटा, है ना, ये जो ओरिजिनल रे होता है, तो इसको मैं डिफाइन करूँ इनिशियल साइड को, मैं बोल सकता हूँ कि the original, the original ray, the original ray is called, the original ray is called the initial ray, the original ray is called initial ray, the original ray is called the initial side, है ना। The original ray is called the initial side. कैसे? जैसे मैंने कहा ना पहले बीसी था, तो पहले बीसी एक ये ओरिजिनल रे था, ये क्या था, एक ओरिजिनल रे था मेरे पास, ऐसे था नहीं था, ये पहले था, फिर जाके ये दोबारा घूमते घूमते यहाँ चला गया, ये पहले ऐसे था ना ऐसे, फिर घूमते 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 ऐसे आ गया, तो अब ये बन गया। तो अब ये पहले इनिशियल रे था ना, तो जो इनि-, the original ray is called initial ray, ये तो इनिशियल रे है, ये अभी इनिशियल रे है, ठीक है। अब ये घूमते घूमते कहाँ पहुँच जाएगी, ऊपर पहुँच जाएगी, कहाँ पहुँच जाएगी सर, ऊपर पहुँच जाएगी। तो एक होता हमारा इनिशियल साइड होता है, ठीक है, और इसके बाद एक होता है हमारे पर, उसको बोल सकते हो टर्मिनल साइड। क्या मैंने बताया, टर्मिनल साइड, है ना। टर्मिनल साइड क्या होता है बेटा, टर्मिनल साइड देखो, टर्मिनल साइड बेसिकली हम उस साइड को बोल सकते हैं, है ना, टर्मिनल साइड हम उस साइड को बोल सकते हैं जो बाद में साइड होती है, साइड टर्मिनल साइड है, तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि the final position, the final, हम बोल सकते हैं the final position of the ray, final position of the ray after, of the ray after rotation, after rotation is called, is called the terminal side, is called the terminal side, है ना। सर ये हमारा टर्मिनल साइड क्या होता है, क्या होता है बेटा, मैंने कहा ये होता है सर कि जब the final position of a ray, किसी भी रे की फाइनल पोजीशन कौन सी वाली position, final position after rotating is called terminal side. मतलब कोई भी रे घूमने के बाद, ये रे पहले यहाँ पर थी, तो ये मेरे पास कौन सी रे थी, इनिशियल साइड था ये। तो जब कोई रे घूमने के बाद उसकी जो स्थिति होती है, घूमने के बाद उसकी जो स्थिति होती है, तो पहले ये रे यहाँ पर था तो ये इनिशियल साइड था, अब ये घूमते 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 यहाँ पर आ गया, तो अब इसके आ गई है फाइनल पोजीशन। तो किसी भी रे की जो फाइनल पोजीशन होती है ना घूमने के बाद, तो उस रे को बोलते हैं हम टर्मिनल साइड। तो ये हो गया मेरे लिए टर्मिनल साइड, ठीक है। ये तो मैंने आपको जस्ट ये बता दिया बेटा, ठीक है। चलिए सर, ये तो हमने बात अभी बात कर रहे थे कि हम इनिशियल साइड की, अब बात करते हैं बेटा टर्मिनल साइड की, ठीक है। अब देखो बात करें बेटा, ये दो प्रकार के हो गए। अब तो थोड़ा उसे वैसे ना, आ, अब एक्चुअली क्या होता है, टाइप्स ऑफ एंगल से बहुत सारे होते हैं। अगर मैं बात करूँ टाइप्स ऑफ एंगल, वो तो बहुत सारे होते हैं, ठीक है। आ, हमारे acute angle, obtuse angle, right angle, reflex angle, complete angle, linear pair angle, है ना, पेयर ना, ऐसे बहुत सारे आ जाएंगे। पर क्लास अलेवन में इसकी बात नहीं करेंगे। क्लास अलेवन में बात करेंगे जो टाइप्स ऑफ एंगल की बात करेंगे, पर हम बात करेंगे कि उनका मैग्नीट्यूड क्या है। मैंने मेरे अकॉर्डिंग मैं तो कहता हूँ कि types of angles according to magnitude, उनके मैग्नीट्यूड के अनुसार। मैग्नीट्यूड मतलब वो एंगल हमारे पॉजिटिव है, वो एंगल हमारे निगेटिव है, ठीक है। तो चलिए सर एक काम करता हूँ मैं, इसे करता हूँ। अगला टॉपिक जो हमारे पास है वो है हमारे पास types of angles. Types of angle, types of angle on the basis of magnitude, कि मैग्नीट्यूड पर बेसिस पर एंगल्स का टाइप्स क्या होते हैं। देखो बेटा, मेरे अनुसार हमारे अकॉर्डिंग मैं दो तरह के एंगल्स बोल सकता हूँ। जो एंगल हमारे दो तरह के हो सकते हैं, एक हो सकता है सर हमारा पॉजिटिव एंगल, एक हो सकता है हमारे पास पॉजिटिव एंगल्स, और एक होता हो सकता है सर हमारे पास नेगेटिव एंगल। क्या होता सकता है हमारे पास पॉजिटिव एंगल, और एक हो सकता है हमारे पास नेगेटिव एंगल। एक हो सकता है सर पॉजिटिव एंगल और एक हो सकता है नेगेटिव एंगल, ठीक है। अब सर पॉजिटिव एंगल क्या होते हैं, जरा वन बाय वन बात करेंगे हम। पॉजिटिव एंगल क्या होता है सर हमारे पास, पॉजिटिव एंगल क्या होते हैं, जरा इसकी डेफिनेशन की बात करेंगे, फिर इसको हम फिगर बनाएंगे, समझाएंगे आपको, सारी सारी चीज़ समझाएंगे। तो एक बार जरा इसका ना थोड़ा इसका डेफिनेशन को हम लिख लें कि जिसकी डेफिनेशन क्या बोलना चाह रही है। तो देखो बेटा, इसको हम बोल सकते हैं if the direction of, if the direction of rotation, थोड़ा इसको मैं यहाँ कर लेता हूँ, if the direction of rotation is, if the direction of rotation is, if the direction of rotation, rot, if the direction of rotation of a ray, मैं बोलना चाहूँगा of a ray is anti clockwise, is anti clockwise. और तुम बोलोगे यार ये एंटी क्लॉकवाइज क्या आ गई, कि नई चीज़ क्या आ गई, anti clockwise, then the angle will be positive. ये ऐसे बोल सकते हैं anti clockwise, then the angle, then the angle said to be positive, then the angle said to be positive. अच्छा अच्छा, अब आप बोलेंगे सर क्या चीज़ है, देखो मैं बात कर रहा हूँ पॉजिटिव एंगल की, यहाँ लिखा है if the direction of rotation of a ray is anti clockwise then the angle said to be positive. अच्छा, अभी कह रहे हैं कि सर इसका मतलब तुम क्या है, अच्छा sir if the direction of rotation of ray, ठीक है, इसका मतलब क्या है, ये कहता है कि अगर कोई रे, अगर कोई ray direction of rotation of ray is anti clockwise, अगर कोई रे घूमे, और कैसे घूमे, अगर कोई रे घूमती है, मतलब कोई रे थी, या तो रे ऊपर जाएगी या वो रे नीचे आएगी। अब मैं प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको दो कुछ चीज़ समझाना चाहता हूँ, अ, मेरे ख्याल से यहाँ पर समझाना सही रहेगा, है ना। चलो यहीं पर समझ, कोई दिक्कत नहीं, यहीं पर मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ यहीं पर। बाय the way घड़ी है, ठीक है। अब एक घड़ी होती है ना, तो घड़ी की जो सुई होती है, जो घड़ी की सुई, जैसे यहाँ पर हमारे पास इसमें बारह होते हैं, यहाँ पर तीन होता है, यहाँ पर छः लिखा होता है, यहाँ पर नौ लिखा होता है। तो घड़ी की सुई कैसे जाती है? क्या घड़ी की सुई ऐसे जाती है क्या? नहीं, घड़ी की सुई, घड़ी की सुई जाती कैसे सर? घड़ी की सुई जाती ऐसे, मतलब बारह से जाती एक की तरफ ना। अरे घड़ी की सुई जाएगी कैसे? क्या घड़ी की सुई ऐसे जाती है क्या? नहीं, घड़ी की सुई जाती है ऐसे। घड़ी की सुई हमेशा कैसे जाती है? ऐसे, यानी लेफ्ट में बोल सकता हूँ, लेफ्ट से राइट की तरफ जाती है ऐसे। तो जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुई जाती है, जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुई जाती है उसे बोलते हैं क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी के अनुसार, उसे बोलते हैं क्लॉकवाइज, यानी घड़ी के अनुसार। और अब जिस डायरेक्शन में अब घड़ी तो ऐसे जाती है तो ये हो गया क्लॉकवाइज, और जिधर घड़ी, क्या घड़ी की सुई कभी ऐसे मुड़ती है क्या? नहीं, वो तो घड़ी की सुई तो हमें ऐसे घूमेगी, ऐसे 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 घूमते रहती है, बस ऐसे घूमते रहती है। तो क्या घड़ी की सुई ऐसे जाती है? तो जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुई जाती है वो क्लॉकवाइज, और जिसमें नहीं जाती, अगर यहाँ पर नहीं जाती तो ये हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, ये हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, इसे बोलेंगे एंटी क्लॉकवाइज। ये हो जाएगा क्लॉकवाइज और इधर हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, मतलब अच्छा ठीक है। तो घड़ी की सुई मतलब कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं इधर के साइड, मतलब राइट के साइड, और एंटी क्लॉकवाइज मतलब लेफ्ट के साइड। अब प्यारे बच्चों, बाय the way मेरे पास ये आ, मैं आपके सामने एक थोड़ा सा with the help of black pen कुछ यहाँ पर ये मैं करता हूँ। अच्छा ये भी ये भी मेरे पास ब्लू पेन निकला, पेन के साथ धोखा हो गया ना, पेन ने धोखा दे दिया, पेन आजकल धोखा देने भाई सब, ठीक है। ये मेरे पास मान के चलो बेटा कि बाय the way मेरे पास कोई इनिशियल रे है, ये सर मेरे पास क्या है, हमने मान लिया ये मेरे पास कोई इनिशियल रे है, ठीक है, ये मेरा इनिशियल साइड है, तो मैंने मान लिया मैंने ओ ए, ये मेरे पास मैंने मान लिया मेरे पास क्या है, ओ ए है, ठीक है। अब मैंने मान लिया ये मेरे पास इनिशियल साइड है, ये मेरे पास मेरे पास क्या है, इनिशियल साइड है। अब बेटा मान के चलो ये मेरे पास इनिशियल साइड है। अब यहाँ पर if the direction of rotation of ray, अब ये लाइन है, अब इस, इस लाइन के बाद दो ऑप्शन है, या तो लाइन घूम जाए नीचे को, या तो लाइन घूम जाए ऊपर को, ऐसे तो घूमेगी, या तो लाइन नीचे को आएगी या लाइन ऊपर को जाएगी। अब यहाँ पर बोला गया है if the rotation of ray is anti clockwise. अब देखो भाई, अब तुम सोचो घड़ी की सुई ऐसी आती ना, घड़ी की सुई नीचे को नहीं आती, तो घड़ी की सुई आती है ऐसे, तो अगर ये रे नीचे को आती है तो इसको बोलेंगे क्लॉकवाइज, अगर रे नीचे को आती है तो इसे बोलेंगे क्लॉकवाइज, और अगर ये रे ऊपर को जाती है, मतलब इधर को जाती है ना, अगर रे ऊपर को जाती है यानी इधर को जाती है, यानी ये हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। ये रे नीचे आएगी तो क्लॉकवाइज, रे नीचे आ रही है तो सर क्लॉकवाइज, और सर रे ऊपर जाएगी क्योंकि घड़ी की सुई के अपोजिट डायरेक्शन में, घड़ी की सुई इधर को चलती है तो क्लॉकवाइज, और जिधर को घड़ी की सुई जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुई जा नहीं सकती तो वो एंटी क्लॉकवाइज। तो ये एंटी क्लॉकवाइज तो मतलब कह रहा है कब जब कभी रे कोई रे एंटी क्लॉकवाइज घूमे, जब कभी कोई रे एंटी क्लॉकवाइज घूमे तो उस कंडीशन में जो एंगल बनता है, उस कंडीशन में जो एंगल बनता है उस एंगल को बोलते हैं पॉजिटिव एंगल। मतलब ये जो घूमा, ये रे इधर को गई ना, ये रे गई इधर को, तो यहाँ पर जो बन रहा है इसे बोलेंगे पॉजिटिव एंगल। क्या बोलेंगे सर इसे? पॉजिटिव मतलब पॉजिटिव एंगल। इसे क्या बोलेंगे सर? इसे बोलेंगे हम पॉजिटिव एंगल। ये हमारा पॉजिटिव एंगल है, ये टर्मिनल, ये इनिशियल साइड है, ये हमारा टर्मिनल साइड हो गया, ये हमारा टर्मिनल साइड हो गया सर, समझे सर? तो यानी कि जब भी कोई ऐसे ही बने, ये हमारा, ये हमारा हो गया पॉजिटिव एंगल, क्योंकि ये रे कैसे गई थी, ये एंटी क्लॉकवाइज गई थी। अगर नीचे को आती, अगर ऐसे घूमती, क्लॉकवाइज घूमती तो फिर नेगेटिव एंगल होता है ना, तो पॉजिटिव एंगल मतलब ऊपर को, ये हमारा हो गया पॉजिटिव एंगल, ठीक है। पॉजिटिव एंगल समझ तो क्या बात फटाफट से बात करते हैं किसका, नेगेटिव एंगल के। पॉजिटिव एंगल आप, आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। अब जब बात करेंगे नेगेटिव एंगल की, अगर आप देखो पॉजिटिव एंगल समझ गए ना तो सिंपल सी बात है, अब नेगेटिव एंगल भी आप समझ गए, ठीक है सर, कि नेगेटिव एंगल हमारे पास क्या है, कि बात करो मैं नेगेटिव एंगल की, तो नेगेटिव एंगल क्या है देखो सर, ठीक है, निगेटिव एंगल में जस्ट इसका अपोजिट लिख देना आपको। क्या लिखना है कि if the direction of, if the direction of rotation, the direction of, थोड़ा रोटेशन लिखा मैंने है, रोट, ये रोटेशन लिखा मैंने, if the direction of rotation of a ray, rotation of a ray is clockwise, पर यहाँ पर एंटी तो यहाँ क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज था, यहाँ क्लॉकवाइज, is clockwise है ना। If the direction of rotation of a ray is clockwise then the, then the angle said to be, then the angle said to be positive, negative angle, angle said to be negative angle. तो तब एंगल क्या बोलेंगे हम, नेगेटिव एंगल बोलेंगे। सर कैसे समझे नहीं, कोई दिक्कत नहीं सर, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ पूरा, हमने गारंटी ली है एक्सप्लेन करने की, ठीक है। देखो सर ये मेरे पास क्या आता सर, आ, सर ये आपके पास, ये आपने इसको ओ ए मान लिया, तो क्या मानेंगे इसको सर, इसे मानेंगे इनिशियल साइड, तो इसे क्या मानेंगे इनिशियल साइड, ये हमारे पास सर क्या इनिशियल साइड है। अब ये लाइन ऐसे थी, अब ये लाइन ऊपर नहीं घूमी, ये एंटी क्लॉकवाइज नहीं गई, ये क्लॉकवाइज आ गई, ये लाइन आ गई क्लॉकवाइज, मतलब ये नीचे को आ गई। तो अगर ये लाइन नीचे को आती है, अगर ये क्लॉकवाइज आती है, तो अगर ये लाइन क्लॉकवाइज आती है ना, अगर ये लाइन क्या आती है क्लॉकवाइज आती है, तो क्लॉकवाइज वाइज आने का मतलब ये लाइन नीचे को आ रही है। देखो ये मेरा ये सिंबल दिखा रहा है ऊपर को जा रही है, ये दिखा रहा है मेरा नीचे को आ रही है, नीचे को आ रही है, तो यानी क्लॉकवाइज। तो जब भी कोई रे क्लॉकवाइज घूमता है, जब भी कोई रे क्लॉकवाइज घूमता है तो उस कंडीशन में जो एंगल बनेगा वो बनेगा नेगेटिव एंगल, उसे बोलेंगे, वो बनेगा हमारा नेगेटिव एंगल। यानी इसमें मैं बोल सकता हूँ नेगेटिव एंगल, ये हमारे पास क्या बनेगा नेगेटिव एंगल बनेगा। जैसे कि मतलब यहाँ पर बाय the way मैंने ये बनाया सिक्सटी डिग्री, मान के चलो ये बनाया मैंने सिक्सटी डिग्री, तो ये बनेगा माइनस का सिक्सटी डिग्री, ये पॉजिटिव का सिक्सटी डिग्री या माइनस का सिक्सटी डिग्री। तुम लोग सर अभी तक तो हमने सीखा नहीं था यार कि प्लस का साठ डिग्री माइनस का साठ डिग्री, तभी तो मैं कह रहा हूँ अभी तक तो हमने ओनली एंगल सीखा था, बट टाइप सीखे थे, पर यहाँ पर पढ़ रहे हैं मैग्नीट्यूड के हिसाब से, मतलब वो एंगल प्लस का है या वो एंगल माइनस का है, ठीक है सर। तो ये हमारे पास ये पॉजिटिव एंगल और ये हमारा नेगेटिव एंगल, और ये इसको हम क्या बोलते हैं, ये इनिशियल साइड, और ये कौन साइड होती है, ये होती है हमारे पास टर्मिनल साइड, ये तो हमारे पास टर्मिनल साइड, ठीक है। अच्छा बाकी तो हमारे पास क्या होता है, ये तो वर्टेक्स होता है, ये तो क्या होता है वर्टेक्स, उसको बोल देता हूँ मैं वर्टेक्स, ताकि आप लोग है ना, ताकि सर आप लोग कन्फ्यूजन रहे, है ना। तो देखो सर ये तो बात थी हमारे पास पॉजिटिव एंगल की, ठीक है, फिर हमने बात की पॉजिटिव एंगल की और नेगेटिव एंगल की। तो पॉजिटिव एंगल कब बनेगा, जब कोई रे पॉजिटिव एंगल तब बनेगा जब कोई रे एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, और नेगेटिव एंगल तब बनेगा जब कोई रे क्लॉकवाइज घूमेगा, ठीक है सर। ये तो बात थी पॉजिटिव एंगल की और नेगेटिव एंगल की। अब थोड़ा सा ज़रा बेटा एक बार एक काम करते हैं कि थोड़ा एंगल्स को थोड़ा और थोड़ा मतलब जैसे बोले तो थोड़ा और डीपली पढ़ने का कोशिश करते हैं कि जो आगे जो हमारे एंगल्स हैं और एंगल किस तरह बनाए जाते हैं या एंगल्स को क्या हम एंगल्स को हम किन किन फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, फिर इसके बारे में हम अब हम डिस्कस करेंगे। अब बात करेंगे सर कि मेजर टू एंगल्स, यानी कि एंगल्स को कैसे मेजर किया जाता है। जैसे कि लेंथ को, लंबाई को हम सेंटीमीटर में भी मेजर करते हैं, लेंथ को हम मीटर में मेजर करते हैं और लेंथ को यानी लंबाई को हम किलोमीटर में भी मेजर करते हैं। ऐसे ही जो मेरे पास जो एंगल्स होता है बेटा, जो मेजर्स टू एंगल्स, एंगल्स को कैसे मेजर किया, किया जाता है बेटा। एंगल्स को मेजर करने के हमारे पास हम बोल सकते हैं कि तीन तरीके होते हैं या तीन फॉर्म में, तीन फॉर्म में एंगल्स को मेजर किया जाता है। बट एक सबसे पहले जो हमारा होता है उसे बोलते हैं हम डिग्री मेजर, उसे बोलता हूँ डिग्री मेजर, ठीक है, उसे बोलते हैं हम डिग्री मेजर। आपने सुना ही होगा ना कि 60 डिग्री का एंगल, 90 डिग्री का एंगल, मतलब ये जो आप अपने बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, ठीक है सर। एक बेटा अगला जो है वो जो आप क्लास जो अभी पढ़ेंगे डिग्री मेजर, और जो नया चीज़ पढ़ेंगे उसे बोलते हैं रेडियन मेजर, उसे बोलते हैं हम रेडियन मेजर, ठीक है। एक होता है डिग्री मेजर, अगला होता है हमारे पास रेडियन मेजर, ठीक है। थर्ड हम नहीं पढ़ेंगे, यानी ये जो कॉमर्स वाले बच्चे हैं वो नहीं पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे साइंस वाले बच्चे। साइंस में बेटा क्या होता है कि साइंस वाले भी एंगल को मेजर करते हैं, उसे बोलते हैं ग्रेडियन, उसे बोलते हैं ग्रेडियन। ये साइंस में वो भी फिजिक्स वाले बच्चे जिनके पास फिजिक्स होते हैं ना, सारे बायो वाले नहीं, ये हम बोल सकते हैं ना, ये कहीं ना कहीं फिजिक्स वाले बच्चे पढ़ते हैं। तो हमें तो maths में, maths में तो हमें डिग्री मेजर और रेडियन मेजर के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है। तो एंगल्स को हम कैसे मेजर करते हैं, तो एंगल्स को मेजर किया जाता है डिग्री में, रेडियन में और ग्रेडियन में, है ना। डिग्री मतलब एंगल्स को डिग्री में भी मापा जाता है, एंगल्स को रेडियन में भी मापा जाता है और एंगल्स को ग्रेडियन में भी मापा जाता है। ये वाला पार्ट हमें नहीं पढ़ना, हमें इन दोनों को पढ़ना बस। जी प्यारे बच्चों, अब जरा प्यारे बच्चों जो बात करते हैं, जब चली गई इसकी जरा बात कर ही देते हैं, तो वन बाय वन बात करेंगे। पहले मैं डिग्री मेजर के बारे में बात करूंगा, फिर मैं, अ, रेडियन मेजर के बारे में बात करूंगा। सर हम बात करें हम, अ, अगर हम डिग्री मेजर की बात करें, अगर हम डिग्री मेजर की बात करें कि डिग्री मेजर क्या होता है, सिंपल सी बात, जैसे आप लोग देखते हो ना यार कि एंगल्स को डिग्री में, डिग्री में मापा जाता है, हम हम मापते ही हैं। तो देखो बेटा डिग्री मेजर का मतलब ये होता है कि अगर हम डिग्री मेजर की बात करें ना कि डिग्री क्या है बेटा, डिग्री है क्या? देखो बेटा, अगर कोई बोले what is degree, तो डिग्री मतलब यार मैं बोलूँगा वन डिग्री, है ना। डिग्री होता है क्या है? तो अगर मैं लिखूँ यहाँ पर वन डिग्री लिखूँ मैं, अगर मैं यहाँ लिखूँ वन डिग्री क्या होता है, नहीं बोलते एक डिग्री का एंगल, दो डिग्री एंगल, तीन डिग्री एंगल, तो मैं बोलूँगा इसको कि one complete, one complete revolution, one complete revolution को जब हम 360 से डिवाइड कर देते हैं, जब वन कंप्लीट रिवोल्यूशन को हम 360 से डिवाइड कर देते हैं तो वन डिग्री आता है। कोई बच्चा बोल रहा होगा सर ये क्या लिखा आपने वन कंप्लीट रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन का मतलब देखो जैसे मैंने कहा मेरे पास एक कोई लाइन थी, ये मेरे पास कोई रे है, इनिशियल साइड है, ये कोई रे है, ये इनिशियल साइड है, और ये रे पहले ऐसी थी, ये रे पहले ऐसी थी, अब ये घूमते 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 को पहले ऐसे थे, पहले पहले यहाँ पे थे ना ऐसे रे ऐसी है, अब ये घूमते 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 ऐसे घूमी, फिर एक जगह घूमे जा रही है, घूमे जा रही है, घूमे जा रही है, घूमते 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 अब ये कैसे घूर, कैसे कैसे घूम रही थी, एंटी क्लॉक वाइज घूम रही थी। वो घूमे भी कैसे, क्लॉक वाइज घूमे, एंटी क्लॉक वाइज घूमे, इससे मतलब नहीं, घूमते घूमते ऐसे घूमते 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 दोबारा वहीं पर आ गई, है ना। ये नहीं बोलते कि इसे बोलते एक वन कंप्लीट रिवोल्यूशन, मतलब कि एक पूरा चक्कर। ये बोलते भाई इस बंदे मतलब इसने तो अपना एक पूरा चक्कर यानी यानी अपना एक पूरा राउंड कंप्लीट कर लिया। तो यहाँ से घुमाता ये, ये रे जहाँ से घूमी तो दोबारा घूमकर वहीं आ गई है। तो ये क्या बना आपका, ये मतलब इसको कहीं कब वन कंप्लीट रिवोल्यूशन है, तो इसे बोल सकता हूँ एक डिग्री। मतलब एक कंप्लीट रिवोल्यूशन को, एक पूरे चक्कर को हम 360 से, जब एक पूरे चक्कर को कहीं ना कहीं हम जब एक पूरे चक्कर को 360 से हम डिवाइड कर देते हैं, 360 से हम डिवाइड कर देते हैं सर, वो आता है हमारे पास वन डिग्री, है ना, वन डिग्री। तो मतलब इसको बोल सकते हैं कि एक पूरा चक्कर को यानी वन कंप्लीट रिवोल्यूशन, तो इसको मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि मतलब एक डिग्री बराबर हमारे पास होता है वन अपॉन में थ्री सिक्सटी, वन अपॉन में थ्री सिक्सटी, है ना, ये बोल सकते हैं कि मतलब एक चक्कर अपॉन तीन सौ साठ, ठीक है भैया। अच्छा सर मैं वो है ना थोड़ा सा कोई नहीं तो देखो सिंपल थोड़ा सा एक मतलब क्योंकि देखो अब मुझे बताना था ना कि भाई डिग्री होता है क्या, है ना, अगर हमें इस बारे में बताना है तो इसका मतलब डिग्री क्या है। अब मैं चाहूँ तो इसको ऐसे बोल सकता हूँ कि रोट, है ना, कि अगर कोई भी जो इनिशियल, अगर कोई मेरे पास, अगर कोई भी इनिशियल रे है, है ना, इनिशियल रे है, ठीक है, तो वो सर कितना कंप्लीट करती है, है ना, मतलब कोई सी भी रे जो हमारे पास होती है, जो कोई सी वो इनिशियल रे है, तो वो एक चक्कर जब उसका एक राउंड होता है तो एक राउंड को यहाँ से घूमी यहीं पर आ गई ना, तब उसके एक राउंड को डिवाइड किया जाता है 360 से, तो हमारा एक डिग्री बनता है। अच्छा अब प्यारे बच्चों होता क्या है, ये एक डिग्री बन गया हमारा, ये हमारा एक डिग्री तो बन गया। अब होता क्या है ना, डिग्री से भी छोटा, जो हमारा होता है, जो हमारा डिग्री होता है ना, डिग्री से भी छोटा हमारे पास, मतलब डिग्री को भी थोड़ा सा उसके थोड़ा, अ, सब पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। मतलब डिग्री को भी छोटे छोटे थोड़े पार्ट्स में हम उन्होंने हमने मतलब मैथमेटिक्स में डिवाइड कर दिया गया। क्या बेटा, एक पार्ट होता हमारा मिनट, एक पार्ट होता बेटा हमारा मिनट, ठीक है, और एक पार्ट होता हमारा सेकंड। बच्चे बोलेंगे सर ये घड़ी की सुई कहाँ से लिया है आप? <laughs> एक पार्ट होता हमारा मिनट, एक पार्ट होता हमारा सेकंड। घड़ी की सुई कहाँ से आ गई? अरे यार घड़ी की सुई तो वहीं पर आ गई थी जहाँ पर हमने किसकी बात की थी, क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। घड़ी की सुई की बात वहीं पर आ गई थी जहाँ पर हम क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज की बात की थी, ठीक है। इसे मत बोलना घड़ी की सुई कहाँ से आ गई। तो डिग्री को तो एक डिग्री पर है ना, एक डिग्री बराबर वहाँ पर सिक्सटी ये हो गया हमारे पास। अब ये जो एक डिग्री होता है ना, मतलब ना इस एक डिग्री को भी और सिंपल पार्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास होता है एक किलोमीटर, तो एक किलोमीटर में होता है हज़ार मीटर, और उस हज़ार मीटर को भी हम किसमें तोड़ सकते हैं, मतलब फिर हज़ार मीटर को भी हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं ना, कि जो एक किलोमीटर में होते हैं हज़ार मीटर, फिर एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद है ना, उसके बाद एक सेंटीमीटर में, एक सेंटीमीटर में तो क्या होता है सर, दस मिलीमीटर होते हैं, है ना, kilo hecto decametre deci centi millimetre, है ना। तो एक, जिस तरह एक किलोमीटर में हज़ार मीटर, फिर एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, फिर एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर। तो मैंने पहले बड़ा बड़ा बड़ा, तो ऐसे ही पहले किलोमीटर का हमने तोड़ा मीटर में, फिर मीटर को तोड़ा हमने सेंटीमीटर में, फिर सेंटीमीटर को तोड़ा हमने मिलीमीटर में। तो ऐसे जो बड़ी जो एंगल्स को तो डिग्री में माप सकते हैं, पर जब अब मान लो कोई बड़ा एंगल आ गया, अब बड़े एंगल को, बड़ा अगर बहुत बड़े एंगल को हमें तोड़ना है तो उसको हम कैसे तोड़ सकते हैं, है ना, मिनट में और सेकंड में। तो यानी मिनट का मतलब होता है प्यारे बच्चों, हम इस तरह ये इसको बोल सकते हैं कि सर हमारे पास जो हमारा एक डिग्री होता है, जो एक डिग्री होता है वो साठ मिनट के बराबर होता है। एक डिग्री मतलब होता है साठ मिनट। या इसको मैं ऐसा बोलूँ कि जो एक डिग्री जो होता है हमारा, जो एक डिग्री होता है वो होता है साठ, और ध्यान दो मिनट का साइन कॉमा होता है, ये जो कॉमा लगाया ना हमने, ये होता है मिनट का साइन। बच्चे के समझे नहीं, आप ऑब्जर्व करो, यानी कि जब आपकी जो घड़ी की जो सुई है ना, जो मिनट की सुई है, तो जब वो, जब आपका क्या चीज़, जब साठ मिनट होगा, है ना, जब आपके साठ मिनट पूरे हो जाएंगे, साठ मिनट बोले तो एक घंटा, है ना, जब आपके साठ मिनट पूरे हो जाएंगे, है ना, जब आपके साठ मिनट पूरे हो जाएंगे तो सर क्या बनेगा आपका, ये बनेगा एक डिग्री बनेगा। ये घड़ी होती है ना, घड़ी, ठीक है। तो मान लो पहले ये पहले मिनट की सुई पहले मान लो यहाँ पर थी, ठीक है, और मिनट की सुई बात कर रहा हूँ मैं। अभी घूमते घूम मान लो पहले मैंने ऐसे माना कि चलो हमने ऐसे माना था पहले ये हमारे तीन बज एग्जैक्ट कितने बजे मान को तीन बजे हमारे, कितने बजे सर हमारे तीन बज गए, ठीक है। अब फिर करते करते दोबारा घड़ी ये मिनट की सुई दोबारा से कहीं कहाँ पर आ गई, वहीं पर आ गई, तो उसे क्या बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे सर, मिनट बोलेंगे। यानी सर एक डिग्री बराबर होता हमारा साठ मिनट, है ना। और फिर इस डिग्री को भी, है ना, फिर इस डिग्री को भी सर किसमें तोड़ा गया बताओ, फिर इस डिग्री को भी, सॉरी डिग्री नहीं, फिर इस मिनट तो हो गया ए, एक मिनट एक डिग्री बराबर साठ मिनट। अच्छा, फिर इस मिनट को भी सर किसमें तोड़ा गया है, सेकंड में तोड़ा गया है। यानी कि सर जो हमारे पास एक, जो हमारे पास एक मिनट होता है, जो हमारे पास एक मिनट होता है सर, वो होता है हमारे पास एक मिनट को तोड़ा गया बेटा हमारे पास किसके बराबर, साठ सेकंड का बराबर। वो तो हम लोग जानते ही हैं कि एक मिनट बराबर क्या होता है, साठ सेकंड होते हैं, है ना। तो यानी एक तो मिनट को ऐसे लिखते थे हम, है ना, और साठ सेकंड, तो साठ सेकंड का मतलब थोड़ा सिक्सटी और डबल कोमा लगा दिया, है ना। मिनट में आता है एक कोमा और सेकंड में आता है हमारे पास डबल कोमा, है ना। एक मिनट बराबर साठ सेकंड, ए, नहीं सॉरी, एक डिग्री बराबर साठ मिनट, ठीक है, और एक मिनट बराबर साठ सेकंड, वो तो पता ही है, है ना, ये तो आप जानते थे, पर ये ध्यान देना एक डिग्री बराबर हमारा होता है साठ मिनट और एक मिनट बराबर साठ सिक्सटी सेकंड। ये हम ना ये चीज़ मतलब जो थोड़े बेसिक बेसिक चीज़ें थी सर, ये हमने पहले पढ़े थे, ठीक है। अब जैसे एंगल के एग्जाम्पल बात करूँ मैं, जैसे कि ये तो मैंने ना मतलब एंगल्स को जब कोई बड़ा एंगल होता है ना, जब कोई बहुत बड़ा एंगल होता है तो जैसे हम बोलते चलो अभी तक तो हमने पढ़ा है बीस डिग्री, तीस डिग्री, चार सौ डिग्री, पाँच सौ डिग्री। अब हम पढ़ेंगे कभी कभी दो हज़ार डिग्री, एक हज़ार डिग्री, तो वहाँ पर हम एक हज़ार डिग्री अच्छा नहीं रहता, मतलब उसको तोड़ना पड़ता है, पहले डिग्री फिर मिनट फिर सेकंड में, है ना, उसको छोटे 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 पार्ट में तोड़ना पड़ता है, है ना। अच्छा, अच्छा बात करूँ मैं डिग्री का जो एग्जाम्पल बात करूँ ना, कुछ एग्जाम्पल बात करूँ मैं, जैसे मैं एग्जाम्पल की बात करूँ ना एंगल्स की, कि मैं हम नहीं बोलते कि पचास डिग्री एंगल है, साठ डिग्री एंगल है, है ना। तो मैंने जैसे बोल दिया कि भाई मेरे पास नाइन्टी डिग्री का एंगल, हम बोलते थे ना हमारे पास सिक्सटी डिग्री का एंगल है, हमारे पास थ्री सिक्सटी डिग्री का एंगल है, हमारे पास वन एटी डिग्री का एंगल है, हमने बोलते थे ये हमारा कुछ एंगल है। अच्छा, जाहिर सी बात ये है तो हमारे निगेटिव एंगल भी तो हो सकते हैं कि मैंने माइनस का साठ डिग्री का एंगल, माइनस का सेवेंटी डिग्री का एंगल, है ना। अगर एंगल पॉजिटिव में बनते हैं डिग्री में तो निगेटिव में बनते हैं। अब अभी एक्सरसाइज 5.1, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ 3.1, एक्सरसाइज 3.1 में हम वन बाय वन का भी जो एंगल डिग्री में दिए होंगे उन्हें हम चेंज करें, चेंज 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 मतलब बहुत बड़े डिग्री के फॉर्म में होगा तो उन्हें किसमें चेंज करेंगे, मिनट और सेकंड में भी चेंज करेंगे, ठीक है सर।
अच्छा, अब जैसे एक चीज़ बताओ, जब घड़ी होती है ना, घड़ी, तो घड़ी में नहीं आता, आ, हमने बोलते कि भाई एक दो मिनट के लिए मान के चलो अगर आप यहाँ से अपने गांव जाते हो तो मैं पूछूँ कितना समय लगता है, तो आप बोलते हो कि यार मुझे अपने गांव में जाने में लगा दो घंटा, पाँच घंटा। क्या एग्जैक्ट पाँच घंटा लगता है? नहीं, मान के चलो आपने एग्जैक्ट घंटे में बताया, पर अगर देखा जाए आपको लोगों का मान लो पाँच घंटा है ना दस मिनट और कुछ सेकंड में लगा होगा, मान लो पाँच घंटा दस मिनट और दो सेकंड। पर आपने क्या बोल दिया, आपने तो लगभग लगभग पाँच घंटा बोल दिया, पर अगर देखा जाए क्या लगा, पाँच घंटा दस मिनट दो सेकंड लगा। तो सेम यहाँ पर भी होता है, सेम यहाँ पर भी होता है। जैसे मान लो पाँच डिग्री दस मिनट और दो सेकंड, वैसे यहाँ पर भी होता है हमारा, ठीक है। तो अभी जब एग्जाम्पल लेंगे तब वहाँ पर आपकी क्वेरी हम पूरी कर देंगे। अब प्यारे बच्चों, ये तो हम बात कर रहे थे कुछ एग्जाम्पल के, अब थोड़ा मैं कुछ आपको फिगर बना के दिखाता हूँ। जैसे ना मेरे पास ये जो एंगल्स हैं कि जो एंगल्स बनाए गए हैं ना, कुछ सिक्सटी डिग्री नाइन्टी डिग्री, कुछ पॉजिटिव एंगल और कुछ निगेटिव एंगल, थोड़ा सा मैं उनके आपको कुछ एक आधी फिगर आपको बना के दिखाते हैं आपको। अब जैसे बेटा अगर कोई आपको को कहता है कि आपको एंगल बना के दिखाना है कोई, ठीक है, आपको बनाना मान के चलो बाय the way कि आपको पॉजिटिव का थ्री सिक्सटी डिग्री, आपको थ्री सिक्सटी डिग्री का एंगल तो बनाना है, पर वो बनाना आपको पॉजिटिव में, ठीक है। अब मुझे पता है थ्री सिक्सटी डिग्री का जो एंगल बनता है यार, वो तो बनता है किसी आ, वो तो हमने सर्कल, सर्कल में देखा, हमने कहा सर भैया ये जो पूरा एंगल है, ये जो गोल सा एंगल, ये पूरा तीन सौ साठ डिग्री का होता है, है ना, ऐसा होता ही है। अब मुझे बनाना पॉजिटिव का, पर मैंने कहा पॉजिटिव एंगल कब बनता है, पॉजिटिव एंगल तब बनता है जब भी कोई रे पूरा घूमती है, कैसे, एंटी क्लॉक वाइज, यानी ऊपर को जाएगी। तो ऊपर को जाएगी मतलब कुछ नहीं करना सर, ये मान लो ऐसे थी तो मान लो ये पहले जो रे थी, ये ओ ए नाम की रे घूमते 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 दोबारा यहीं पर पहुंच गई, है ना। जो सर्कल में थ्री सिक्सटी डिग्री का एंगल, तीन सौ साठ डिग्री का एंगल ऐसे तो बनता है। तो ये जो मेरे पास रे थी ये घूमते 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 दोबारा वहीं पर पहुंच गई। तो ये जो पूरा इतना एंगल बना, यहाँ से लेकर यहाँ एंगल बना, ये एंगल बना पॉजिटिव का, बना तो पॉजिटिव का, पर कितना डिग्री बना सर, ये बना मेरा तीन सौ साठ डिग्री का, ये बना मेरा तीन सौ साठ डिग्री का, ठीक है। अच्छा, जैसे कोई मुझे बोलता है भाई ये काम करो जरा पॉजिटिव का एंगल बनाओ, पॉजिटिव का एक सौ अस्सी डिग्री, तो मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, अगर पॉजिटिव एक सौ अस्सी डिग्री बनाना बना देंगे, क्या दिक्कत है, ठीक है। अब मैंने मान लिया बेटा बाय the way मेरे पास कि ये मेरे पास पहले था ओ ए, ये था ओ ए, मैं थोड़ा गलती से बना दिया, पहले ही दिखाना चाहिए था मुझे आपको, ठीक है। मैंने मान लो ओ ए था ये, अब पहले ओ ए था, अब पॉजिटिव का बनाना है, अब एक सौ अस्सी डिग्री, देखो अगर नेगेटिव का बनाना है तो मुझे पता है एक सौ अस्सी मतलब एकदम स्ट्रेट लाइन होता है, एक सौ अस्सी मतलब होता है एकदम स्ट्रेट लाइन, एकदम सीधी रेखा।
अब अगर नेगेटिव का बनाना है तो वो आएगी क्लॉकवाइज, क्लॉक मतलब नीचे को, इधर को, तो नेगेटिव आएगी। अगर मुझे पॉजिटिव बनाना है तो मुझे ऐसे घुमाना पड़ेगा, कैसे, ऐसे, ठीक है। तो ये लाइन पहले ओ ए नाम की लाइन थी, अभी चलो अगर आपको मैं इसको कोई नहीं, इसको, इसको ना मैं बाद में एक्सप्लेन करूँगा, थोड़ा यहाँ लो, ओहो चलो ये ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये लो, ये मान लो ओ था, ये ओ ए नाम की लाइन थी, ठीक है, ओ ए नाम की लाइन थी। अब मुझे 180 डिग्री बनाकर दिखाना है, तो मुझे पता है यार क्या करना पड़ेगा, मुझे इस लाइन को घुमा, घूमते घुमाते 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 एकदम सीधा लाना पड़ेगा, एकदम सीधा लाना पड़ेगा ऐसे, ठीक है। तो घूमते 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 ये लाइन सीधी हो गई, तो सीधी हो गई तो मान लो थोड़ा सीधी है ना, इसका नाम मैंने ए रख दिया, तो घूमते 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 ये ऐसे आ गई। डायरेक्शन दिखानी पड़ेगी तभी आप एग्जाम आ सकता है, मान लो एक, मतलब बाय the way, ठीक है। तो ये पॉजिटिव का 180 डिग्री दिखा रहा है, ठीक है, ये भी 180 डिग्री दिखा रहा है, ठीक है। अच्छा मान लो आप दो मिनट के लिए सुन लो, हाँ, अगर ये मान के मान के चलो लाइन पहले ऐसी थी, ठीक है, और ये मान के चलो ये लाइन ऐसी थी, और अगर उन्होंने ऐसे दिखाया है ऐसे, ध्यान दो, ये ऐसे तो आ सकती है लाइन, पहले ऐसे थी और घूमते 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 ऐसे आ गई, तो मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज घूमी है, है ना, और एंटी क्लॉकवाइज घूमी मतलब ये नेगेटिव का 180 डिग्री है, ठीक है। अच्छा बाय the way जैसे बेटा आपको मतलब मैं कुछ छोटे छोटे आपको चीज़ें बता रहा हूँ मैं, ठीक है। बाय the way अगर आप कोई आपको पूछे कि जो आपको एंगल बनाना है, जैसे आपको बनाना है by the way for example के लिए कि आपको 480 डिग्री एंगल बनाना है, 420 डिग्री एंगल बनाना है, या 400, मतलब देखो एग्जैक्ट एंगल बनाने को आपको पास आएगा नहीं, फिर मैं सिखा रहा हूँ, मतलब एकदम मतलब बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपको 420 डिग्री एंगल बनाना है, यार मुझे बता 360 डिग्री तो मैंने एक एंगल बना दिया, एक चक्कर पूरा हो गया, तो यार अगर 360 डिग्री में अगर मैं 60 डिग्री जोड़ूँ तो कितना आएगा, 420 तो आता शायद। तो यानी अगर मुझे पॉजिटिव का 420 डिग्री का एंगल बनाना है, अगर मुझे 420 डिग्री का एंगल बनाना है, तो मैं पहले खींच दूंगा एक लाइन ऐसे। अब मुझे कह रहा हूँ पॉजिटिव बोल रहा है, तो पॉजिटिव मतलब वो घूमेगा एंटी क्लॉकवाइज, तो यानी दादा ऐसे घूमेगा। और मुझे पता है जब वो यहाँ तक आएगा, जब वो यहाँ तक आ रहा होगा इतने तक, मतलब जब पूरा घूम रहा होगा, तो पूरे घूमने का मतलब तीन, तीन सौ साठ तो घूम गया वो, 360 तो घूम चुका है, पर थोड़ा सा 360 तो यहाँ तक हो गया है ना, पर 360 में और 60 जोड़ दो, 60 और जोड़ दो, तो मान लो 60 डिग्री एंगल कहीं ऐसे आता है, है ना, तो थोड़ा सा 60 उसमें और जोड़ दो ना, तो वो 60 डिग्री एंगल ऐसे आता है ना कुछ ऐसे, तो यहाँ से देखो, यहाँ से लेकर यहाँ तक तो 360 हो गया, और 60 उसमें और जोड़ दो, तो मतलब कहीं ना कहीं जो और ओवरऑल है ना ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो पूरा है ये हमारा है 420 डिग्री, वो भी पॉजिटिव का एंगल।
ठीक है। अच्छा मान के चलो अगर मुझे कोई बनाना है, जैसे बाय the way अगर मुझे एंगल बनाना है माइनस का तीस डिग्री, एंगल माइनस का तीस डिग्री, तो मुझे पता है अगर पॉजिटिव का तीस बनाता तो एंटी क्लॉकवाइज जाता, अब माइनस का तीस बनाना है तो क्लॉकवाइज आऊँगा, नीचे आऊँगा मैं, तो यानी नीचे आऊँगा सर मैं, ठीक है। तो ये नीचे आया ना, नीचे आया मैं, तो मान लो मैंने लिख दिया माइनस का थर्टी डिग्री मेरा एंगल बन चुका है, ठीक है सर। ये तो कुछ थोड़ा सा आपके पास कुछ बेसिक आपके लिए एग्जांपल थे कि जो एंगल्स हम कैसे बना सकते हैं, क्या बना सकते हैं, ठीक है। चलिए सर ये तो हमने एंगल्स की बात कर ली है, ठीक है। अब जरा प्यारे बच्चों जब हम बात करेंगे तो हमने टाइप्स ऑफ एंगल्स देखे। अब जरा in degree, types of angle in degree, तो क्योंकि मैंने कहा था ना हमने दो एंगल्स को दो फॉर्म में हम, हम पढ़ेंगे, एक तो in the form of degree और in the form of radian, in the form of radian. अब जरा बात करते हैं बेटा, डिग्री की बात तो खत्म हो गई, तुम कहोगे सही तो हमने पढ़ा है, अब जो नई चीज़ बताओ रेडियन, जिस चीज़ का आपको भी इंतज़ार है। चलिए सर जरा बात करते हैं रेडियन की। चलिए बच्चे बात करते हैं रेडियन मेजर की। सर रेडियन मेजर क्या है? आ, पहले ज़रा एक बात करते हैं बेटा, सर रेडियन की मैं बात कर लेता हूँ, रेडियन की, ठीक है। तो वो रेडियन कहीं जो रेडियन शब्द है ना, कहीं ना कहीं जो उसकी उत्पत्ति हुई है ना वो कहाँ से हुई है, रेडियस से, नहीं है रेडियस तो रेडियन। तो मैं अगर कहीं बात करूँ, पहले मैं बात करूँ पहले रेडियन की, थोड़ा सा हम पहले रेडियन का डिफाइन कर देते हैं, फिर हम बात करेंगे रेडियन की, फिर हम बात करेंगे वन रेडियन की। वन रेडियन क्या होता है? वो रेडियन होता है बेटा, अगर रेडियन की बात करें कि ये होता है length of, length of arc, length of arc of a unit circle, length of arc of a unit, length of a arc of a unit circle. मतलब रेडियन क्या बताता है हमें? तो रेडियन हमें बताता है कि जो हमारे पास length of arc of a unit circle, तो यूनिट सर्कल का मतलब क्या है? यूनिट सर्कल का मतलब ये है कि मान के चलो अगर कोई एक सर्कल है, अगर मान के चलो मेरे पास एक कोई सर्कल है और उस सर्कल का जो रेडियस है वो, अगर मेरे पास एक कोई सर्कल है और अगर उस सर्कल का रेडियस एक यूनिट है, मतलब एक यूनिट मतलब वो, वो आपका एक सेंटीमीटर भी हो सकता है, वो आपका एक मीटर भी हो सकता है, है ना, आप कुछ ही मान लो उसको। तो अगर एक सर्कल है उसका जो रेडियस है अगर वो एक यूनिट है, अगर एक सर्कल का जो एक जो सर्कल है अगर जो उसकी आर्क वो एक यूनिट है, अगर जो उसके आर्क की लंबाई क्या है एक यूनिट है, तो रेडियन उसके बराबर होता है। मतलब जितने, जितनी लंबाई सर्कल के आर्क की होगी, जितनी लंबाई सर्कल के आर्क की होगी वही हमारा उतना ही क्या होगा हमारा रेडियन होगा, है ना। मैं थोड़ा इस पर आ रहा हूँ, वन बाय वन मैं इस पर आ रहा हूँ और थोड़ा मैं आपको समझा रहा हूँ।
ये तो हमारा, अ, रेडियन हो गया। अगर बात करें सर रेडियन क्या होता है, तुम बोलो थोड़ा, थोड़ा सर और समझाइए, को-, कोई नहीं बेटा मैं इस पर आ रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ बेटा, मैं वन रेडियन की बात करूँ, मैं बात करूँ थोड़ा वन रेडियन की, ठीक है। मैं अभी इसका एग्जाम, रेडियन का एग्जाम्पल लूँगा, मैं और कोई एग्जाम्पल बताऊँगा आपको। ये थोड़ा बात कर रहा हूँ कि मतलब रेडियन का मतलब ये सम-, समझ जाओ कि length of arc of unit circle, कि एक सर्कल के जो आर्क की जो लंबाई होगी ना, चाहे वो आर्क इतना है जितना भी है, एक सर्कल के जो आर्क की लंबाई होगी वही उतना ही हमारा रेडियन होगा। मैं आऊँगा इस पर, ठीक है। वही अगर मैं बात करूँ जैसे कि by the way for example के लिए कि अगर आप तुम लोग, मैं चलो पहले तुम बता ही देता हूँ यार, तुम लोग उतावले हो रहे होंगे, जैसे मैंने मान लिया ये मेरे पास है, ठीक है। अच्छा, और बाय the way ये मेरे पास एक रेडियस है, ओ ए नाम का रेडियस है, ठीक है। ये मेरे पास ओ बी नाम का रेडियस है, ये ओ ए नाम का रेडियस है, ये ओ बी नाम का रेडियस है, ठीक है। तो अगर इसकी लंबाई मैंने मान लिया एक यूनिट है, कितना, एक यूनिट, मतलब ये एक सेंटीमीटर कुछ भी हो सकता है, और ये है एक, ये है एक, है ना। अगर इसकी लंबाई एक यूनिट है तो ये भी एक होगा। तो length of arc of a unit circle, यानी कि लेंथ यूनिट सर्कल, मतलब अगर इसका रेडियस मतलब एक सेंटीमीटर है तो अगर, अगर और अगर इसका रेडियस क्या है एक सेंटीमीटर है, तो यानी कि कहीं ना कहीं ये जो हमारा ये होगा ना, ये जो हमारा एंगल बनेगा बेटा, कहीं ना कहीं जो हमारा एंगल यहाँ पर बनेगा वो सर क्या बनेगा, एक रेडियन बनेगा। क्या बनेगा, एक रेडियन बनेगा। जैसे हमने बोलते हैं फिर साठ डिग्री सत्तर डिग्री एंगल बनेगा, ये जो बनेगा एक रेडियन बनेगा। ये एक रेडियन होता क्या है, मैं बात करूंगा वन रेडियन की, तो मैं बोल सकता हूँ इसको कि वन रेडियन, मैं बोलूँगा इसको one radian is an angle, one radius is an angle subtended at the centre, one angle is an angle, one radian is an angle subtended, subtended at the centre, subtended at the centre of a circle, subtended at the centre of a circle by an arc, by an arc whose length, whose length is equal to, whose length is equal to the radius, the radius of the circle. मुझे बताना तुम लोग कह रहे सर भैया थोड़ा समझिए नहीं, दोबारा बताइए। बता रहा हूँ बेटा, बता रहा हूँ मैं, ठीक है। पहली पहली बार आप चीज़ पढ़ रहे हो तो, तो पहली पहली बार जो भी हम चीज़ करते हैं थोड़ा उसमें समस्याएं आती हैं, ठीक है। ये कह रहा है one radian is an angle, ठीक है। एक रेडियन, एक रेडियन वो एंगल बोलते हैं, एक रेडियन उस एंगल को बोलते हैं, ठीक है। और किस एंगल को बोलेंगे, सबटेंडेड एट the centre. वो एक रेडियन, जो एक रेडियन होता है वो कहाँ पर बनता है, वो बनेगा सर्कल के सेंटर बनेगा ना, यहाँ पर बन रहा है, ठीक है।
Centre of a circle by an arc, ठीक है। कहे जो एक रेडियन होता है वो सर्कल के सेंटर पर बनता है, ठीक है, और किसके द्वारा बनाया <clears throat> जाता है, इस आर्क के द्वारा। कहीं ना कहीं आर्क हेल्प कर रहा है बनाने में, ठीक है। Of by an arc whose length of whose length is equal to the radius of circle, यानी कि ये जो मेरे पास आर्क है, ये जो मेरे पास आर्क है ना, इस आर्क की लंबाई किसके बराबर होगी, सर्कल के रेडियस के बराबर। ये जो ए बी नाम के आर्क है, इस आर्क को बचपन में चाप बोलते हैं, चाप, हिंदी में इसको चाप बोलते हैं। जो आर्क की लंबाई है ना, ये क्या है, जितनी लंबाई सर्कल के रेडियस की उतनी लंबाई इस आर्क की है। मतलब मैं बात करूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक यूनिट है, अगर ये रेडियस एक यूनिट है तो ये भी है एक यूनिट, तो यानी कि जिसका रेड यहाँ पर जो रेडियन बनेगा, ये जो एंगल बनेगा ना, एंगल वो बनेगा एक रेडियन। यहाँ पर एंगल बनने वाला है वो बनने वाला है एक रेडियन, ठीक है। तो बेटा जैसे मैं आपको, जैसे हम बोलते हैं ना एक डिग्री, भाई मैंने कहा कितने का एंगल बन रहा है, तो यहाँ बन रहा है एक डिग्री नहीं, यहाँ बन रहा है एक रेडियन का एंगल, ठीक है सर। यहाँ बनना हमारा एक रेडियन का एंगल बन रहा है यहाँ पर। देखो अभी जैसे हम बाद में पढ़ेंगे इसके बारे में तो डीपली हम स्टडी करेंगे, या इसको हम कायदे पर ऐसे बोल सकते हैं जैसे एक ये बन रहा है एक रेडियन, तो इसको ना अगर डिग्री में कन्वर्ट करें, अभी सिखाएँगे हम कि रेडियन को डिग्री में कैसे कन्वर्ट करना है और डिग्री को रेडियन में कैसे कन्वर्ट करना है। तो अगर मैं बोलूँ ना डिग्री में, तो ये जो बनेगा डिग्री में ना अप्रोक्सीमेटली 57 डिग्री का अप्रोक्स बनेगा, 57 डिग्री और आई थिंक 16 मिनट, 16 मिनट के आसपास से इतना, मतलब एक, मतलब 57 डिग्री का अप्रोक्स बनेगा ये एक रेडियन, ठीक है। मैं आऊँगा उस पर, आप सर टेंशन मत लीजिए, <clears throat> ठीक है, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। अच्छा, आप थोड़ा सा थोड़ा सा और एग्जाम्पल देते हैं रेडियन मेजर के, कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, है ना। थोड़ा रेडियन मेजर के अगर कुछ और एग्जाम्पल देखें हम, जैसे कि बाय the way sir मैंने कहा मेरे पास एक सर्कल है, ओके सर सर्कल है, तो अब मैंने मान लिया इसका ये, ये सेंटर है, ये इसका सेंटर है, तो इसका एक सेंटर है, इसका नाम मैंने ओ मान लिया, इसका नाम मैंने ए मान लिया, इसका नाम मैंने बी मान लिया। अब मान के चलो बेटा मैंने कहा जो आ, ये जो रेडियस की लंबाई है वो मैंने मान लिया जैसे ढाई है, मतलब ढाई यूनिट है, ढाई यूनिट मतलब टू एंड हाफ यूनिट है, तो ये भी रेडियस है, ये भी टू एंड हाफ यूनिट होगा, तो इसे है ना ये है। अब मैंने मान लिया अगर ये, ये आ, एक मिनट बेटा, बाय the way sorry मैं माफ़ी चाहता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ये मैंने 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 मान लिया यहाँ पर है ये, ठीक है। आ, देखो सर्कल, सॉरी सॉरी बेटा, जो हमारे पास रेडियस होगा ना, देखो बेटा जो हमारे पास रेडियस होगा ना, सर माफ़ी चाहता हूँ मैं, रेडियस तो हमें क्या मानना पड़ेगा वन यूनिट ना, हमने क्या बोला था यूनिट सर्कल, रेडियस तो वन, रेडियस क्या मानेंगे, रेडियस तो एक यूनिट होगा। क्या होगा, एक यूनिट ही होगा, ध्यान रखना। नहीं नहीं, रेडियस क्या होगा, एक यूनिट मानेंगे हम, ठीक है। जब भी आप सर्कल में रेडियस मानोगे ना, जब भी आप रेडियन की बात करोगे, जब भी रेडियन बनेगा तो उसका जो सर्कल का रेडियस होगा वो एक यूनिट ही होगा, चाहे वो एक मीटर हो चाहे एक सेंटीमीटर हो। हाँ, इसको मान सकते हो आप। अब ये आर्क, आर्क तो कुछ भी हो सकता है भाई, तो मतलब पिछले वाला एग्जाम्पल तो मैं, मैंने इसको भी वन, इसको वन, इसको वन माना था मैंने, ठीक है। अब मान के चलो ये मेरे पास जो रेडियस है सर्कल का वो तो एक यूनिट ही होगा। अब मैंने मान लिया जो आर्क की लंबाई है वो ढाई यूनिट है। कितना यूनिट है, ढाई यूनिट, ढाई यूनिट है, ठीक है। अब जो यहाँ पर मेरे पास जो एंगल बनेगा ना, ये जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, वो भी ढाई रेडियन का ही बनेगा। ढाई मतलब टू एंड हाफ रेडियन का ही बनेगा। यानी कि जितने, जितनी लंबाई इस आर्क की होगी, जितनी लंबाई इस आर्क की होगी ए बी वाले की, उतना ही यहाँ पर, उतने ही डिग्री नहीं, उतने ही रेडियन का यहाँ पर एंगल बनेगा। अगर ढाई तो ये भी ढाई। और हाँ दिखाना पड़ेगा ये पॉजिटिव में है ना तो पॉजिटिव का बनेगा भाई, ये ऊपर को जा रहा है ना, अगर पॉजिटिव है तो दिखाना पड़ेगा ये बन रहा है आपका पॉजिटिव में बन रहा है सर, ऊपर को बन रहा है ना, ठीक है। अब देखो बेटा बाय the way, जैसे मैंने मान लिया, मैं अगर एक और फिगर बना के दिखाऊँ आपको, ये मेरे पास एक फिगर है, ठीक है। जैसे मान लिया मेरे पास ओ ए नाम की रे थी, चलो यहाँ ओ मान ले, ए मान लिया मैंने, ठीक है। अब ये, ये रे एंगल बनना नीचे को, ये बन रहा है एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी क्लॉकवाइज घूमी, ये रे घूम गई ऐसी, ये हमारे रे थी ना, मैंने मान लिया ये रे घूम गई नीचे को, ये रे नीचे घूम गई तो जाहिर सी बात है एंगल बनेगा नेगेटिव का। तो जो सर्कल ये जो मेरे पास होगा ना, ये तो क्या होगा एक यूनिट, ये भी होगा एक यूनिट। अब इस आर की तुम लंबाई क्या मान रहे हो, मान के चलो कुछ भी मान लो, आर की लंबाई जितने मैंने मान लिया वन एंड हाफ मान ली, डेढ़ मान लिया मैंने, आर की लंबाई क्या मान ली, कुछ मान लो, चार यूनिट मान लो, दो मान लो यार, कुछ मान लो, मैंने हाफ मान लिया मान लो, आप दो भी मान सकते हो, तीन भी मान सकते हो, चार भी मान सकते हो। पर अगर मैंने आर की लंबाई हाफ मानी है, क्या मानी है, डेढ़ मानी है, तो एंगल भी क्या बनेगा, डेढ़ रेडियन बनेगा। क्या बनेगा, डेढ़ रेडियन ही बनेगा, डेढ़ रेडियन बनेगा। नहीं बोलते कितने, हम बोलते कितने डिग्री का, अब यहाँ डिग्री की बात नहीं होगी, हम बोले कितने का एंगल बना सर, डेढ़ रेडियन का एंगल, पर क्या बना, माइनस का, पर क्या बना, माइनस का। माइनस बोलेंगे ना यहाँ पर, क्योंकि डाउनवर्ड आ रहा है ना, ये आ रहा है एंड क्लॉकवाइज आ रहा है, रे क्या आ रही थी, क्लॉकवाइज आ रही थी, तो बनेगा माइनस का डेढ़ रेडियन का एंगल बनेगा। तुम और कुछ बोल सकते हो, जैसे यार कुछ भी ऐसे मान ले, मान लो आपने ऐसे, ठीक है, ए है, ये ओ है, ये बी है, कुछ भी, ठीक है। ये पहले ऐसे था मेरे पास, अब ये मेरे पास रे मान लो ऐसे जा रही है घूमते हुए ऊपर को, ठीक है, ये भी एक यूनिट, ये भी एक यूनिट भाई, ठीक है। और ये भी एक यूनिट, ये भी एक यूनिट, ख़त्म, आगे बढ़े, है ना, ठीक है। अब मैंने मान लिया बाय the way ये मेरे पास जो इसकी लंबाई है, मैंने मान लिया इसकी लंबाई चार यूनिट, कितनी है, चार यूनिट, तो ये बनेगा चार रेडियन का, क्या, चार रेडियन का एंगल, क्या बनेगा सर, फोर रेडियन का ये एंगल बनेगा। ठीक है प्यारे बच्चों, तो ये थोड़ा मैं आपको एग्जाम, एग्जाम्पल समझा रहा था, क्योंकि जितना आर के की, जितनी आर के की लंबाई होगी उतने ही रेडियन का एंगल बनेगा, और सर्कल का रेडियस तो हमेशा वन यूनिट ही रहेगा। ठीक है, चलिए सर, अब प्यारे बच्चों यहाँ तो थोड़ा सा कुछ छोटी छोटी बातें कर रहे थे, है ना। अब ज़रा बात करेंगे कुछ चीज़ों की, ठीक है, कुछ हम चीज़ों की बात, बात, बात करेंगे यहाँ पर, जैसे कि वन बाय वन बात करेंगे, ठीक है। अब प्यारे बच्चों यहाँ पर ना एक रिलेशन और निकल सकता है जो कि हम आगे एक्सरसाइज में हमारे काम आ, आ सकता है, मे बी काम आ जाए बेटा हमारे। चलिए सर थोड़ा आप ज़रा कुछ आगे और देखते हैं और कुछ फैक्ट देखते हैं हम, हमारे पास और क्या क्या फैक्ट है। देखो बेटा फैक्ट हमारे पास ये कहता है, जो फैक्ट है कि जैसे बाय the way अभी तक तो हमने थोड़ा सा मतलब एंगल्स को डिग्री में मेजर किया था, एंगल्स को हमने रेडियन में मेजर किया था। अब ज़रा बात करेंगे कि हमारे पास जो डिग्री होता है और जो लेंथ होता है और जो रेडियस होता है उसके बीच क्या संबंध होता है। देखो प्यारे बच्चों, मैंने यार आ, मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे ये मेरे पास एक सर्कल है, सर्कल है मेरे पास, बिल्कुल है। अब प्यारे बच्चों इसका जो आप लोग जानते हो, तो गलती सेंटर यहाँ बन गया, अगर इसका सेंटर यहाँ बनाइए, सेंटर यहाँ नहीं बनना चाहिए वैसे। इसका नाम ए है और इसका नाम मान के चलो बी है। अब ये जो इसका रेडियस, ठीक है, और यहाँ पर इसके इसकी जो लेंथ है रेडियस की वो वन यूनिट है, है ना, वन सेंटीमीटर मतलब वन यूनिट है और वन यूनिट है यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पर एंगल बन रहा है रेडियन में, ठीक है, यहाँ पर कुछ भी एंगल बन रहा है हमारा, है ना, यहाँ पर कोई एंगल बन रहा है, यानी जो एंगल बन रहा है, मान लो मैंने मान लिया यहाँ पर कोई, कोई बाय बाय the way यहाँ पर कोई एंगल बन रहा है थीटा नाम का, ठीक है, यहाँ पर कोई एंगल बन रहा है थीटा नाम का ना, थीटा, थीटा रेडियन, ठीक है। और इस जो इसकी जो आर की लंबाई है वो एल है, जो आर की लंबाई कितनी है, एल है। मैं थोड़ा यहाँ पर एक रिलेशन निकालना चाहता हूँ, एक फॉर्मूला निकालना चाहता हूँ। फॉर्मूला तो बुक में लिखा होगा, पर मैं चाहता हूँ आपको मैं ऐसे बताऊँ। तो रेडियस की लंबाई तो वन, वन यूनिट ही लेता हूँ हर जगह, जैसे आप देखते आ रहे हैं, ठीक है। और ये थीटा है, ये थीटा रेडियन नहीं बोलते भाई कितने डिग्री का नहीं बोलते, कितना एंगल बना है, तो एंगल को हम थीटा भी बोलते हैं ना, है ना, थीटा भी बोलते हैं ना एंगल को हम। तो एंगल बना है थीटा नाम का, थीटा रेडियन बोलते हैं कि पाँच रेडियन का एंगल बना है, चार रेडियन का बना है, मैंने मान लिया थीटा रेडियन का बना है। अच्छा, ये आर की लंबाई है। अब प्यारे बच्चों हम एक चीज़ जानते हैं कि जितना ये हो, अभी तो मैं क्या बताते आ रहा हूँ, ये अभी ये तो बताते आ रहा हूँ मैं कि जितनी लेंथ, जितनी लंबाई इस आर की होगी उतना रेडियन बनेगा। आर की लंबाई चार तो ये चार रेडियन, रेडियन का एंगल, are की लंबाई ढाई तो ढाई रेडियन का एंगल, ठीक है। तो ऐसे अगर जितना थीटा होगा हमारा, जितना हमारा थीटा होगा उतना क्या होगा, उस आर की लंबाई होगी। ये बात मानते हो आप? हाँ जरा मानते हैं इस बात को, मतलब जितना हमारा थीटा होगा उतनी इस आर्क की लंबाई होगी। अगर ये पाँच है तो ये भी पाँच होगा, मतलब अगर इसकी लंबाई पाँच तो ये भी पाँच रेडियन का एंगल बनेगा, क्योंकि ये बात जानते हैं हम। साथ साथ ये बात तो जानते हैं कि थीटा है और मान के चलो मैंने एल को वन से मल्टीप्लाई कर दिया, भाई वन मल्टीप्लाई करने को जा रहा है, नहीं सर कोई दिक्कत नहीं, लिखने कि एल, एल को वन से मल्टीप्लाई करोगे, एल को वन से मल्टीप्लाई करोगे एल ही आएगा, ठीक है सर। अब प्यारे बच्चों एक चीज़ बताओ, मैं वन के जगह, मैं वन के जगह आर लिख सकता हूँ, मैं वन के जगह आर लिख सकता हूँ, बिल्कुल, क्योंकि रेडियस की लंबाई क्या है यहाँ पर वन यूनिट है, मैंने यहाँ पर आर लिख दिया। अब यहाँ पर हम चाहे तो बेटे, यहाँ पर हम चाहे तो थीटा के, है ना, अगर हम बेटा बाय the अगर यहाँ से हम चाहें, ठीक है, अगर हम यहाँ से हम बाय the अगर चाहें, आ, नहीं नहीं एक काम करें, यहाँ पर ये थोड़ा सा एक काम करो, इस वन ये, ये जो वन है ना, सॉरी, इस वन को ना यहाँ पर मत लिखिए आप, यहाँ पर इस वन को एक काम करो यहाँ लिख दो आप वन इंटू थीटा, है ना, वो यहाँ, यहाँ लिख दो, है ना, वन इंटू थीटा, मैंने ऐसे लिख दिया, वो यहाँ मत लिखिए, यहाँ थोड़ा मामला गड़बड़ हो जाएगा फिर, ठीक है, ये वन इंटू थीटा लिख दिया मैंने, है ना, ये तो वही, वही लाइन रिपीट हो गई दोबारा से। तो वन को मैं क्या ले सकता हूँ, आर ले सकता हूँ, तो R into theta is equal to L, R into theta is equal to L, और यहाँ से बेटा क्या लगा सकता हूँ, यहाँ से मैं थीटा की वैल्यू निकाल सकता हूँ, तो थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगा बेटा, एल इंटू आर, थीटा की वैल्यू हो जाएगी एल इंटू आर, यानी यहाँ से मेरे कहीं ना दो फॉर्मूले बन रहे हैं कि अब ये मेरे मतलब रिलेशन बन रहा है किसके बीच, ये थीटा लेंथ ऑफ आर्क और रेडियस के बीच रिलेशन बन रहा है, कि कभी ना अभी कुछ क्वेश्चन करेंगे तो आप पर मुझे थीटा निकालना होगा, तो लेंथ ऑफ आर्क में रेडियस का डिवाइड कर देंगे, या, या क्या करेंगे हम लेंथ ऑफ आर्क में, या अगर हमें कभी लेंथ ऑफ आर्क निकालना होगा तो रेडियस को थीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये हमारे पास हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, ये चीज़ हमने कर ली है, अब इसके बाद जरा एक रिलेशन निकालते हैं फटाफट जल्दी से, किसके बीच, मतलब कहीं ना कहीं हम यहाँ पर एक कोशिश करते हैं कि रिलेशन निकालते हैं किसके बीच, डिग्री एंड रेडियन के बीच, relation between degree and radian, है ना, डिग्री और रेडियन के बीच क्या रिलेशन होता है सर, जो भी तो पढ़ा हमने। देखो सर <clears throat> यहाँ पर एक काम करते हैं, जैसे बाय the way देखो प्यारे बच्चों, मैंने मान लिया जैसे कि ये मेरे पास सर्कल है, ठीक है, जैसे ये मेरे पास ये एंगल है बेटा, ठीक है, अब यहाँ पर ये मैं एंगल बनाने की आपके सामने कोशिश कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर एक आपके सामने के एंगल ले रहा हूँ मैं, है ना। अब मैंने माना बेटे, बेटे यहाँ पर दो एंगल बना रहा हूँ मैं, ठीक है, इसका नाम मैंने बोल दिया मान के चलो ओ ए, ये ओ ये है। अब अगर मुझे मुझे यहाँ को बोलना बेटा जरा यहाँ पर एक 360 डिग्री एंगल बनाओ, आप कैसे बनाओ, ऐसे बनाओगे, ऐसे बनाओगे 360 डिग्री का, आप बोलोगे सर ये एंगल हो गया 360 डिग्री का। यानी कि आपने क्या देखा, आपने कहा सर ये एंगल हो गया 360 डिग्री का, है ना। आपने यहाँ तो बोला कि सर कि सर यहाँ पर ना ये 360 डिग्री का हमारा एंगल हो गया, है ना, ये हो गया सर हमारा, यानी एक रिवोल्यूशन यानी एक चक्कर मतलब पूरा 360 डिग्री, यानी कि मैं बोल सकता हूँ one complete revolution, one complete revolution बराबर क्या है 360 डिग्री। अब मैं साथ साथ क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक सर्कल बना रहा हूँ, मैं क्या बना रहा हूँ यहाँ पर, मैं सर्कल भी बना रहा हूँ, ठीक है। और अभी तक तो मैं क्या करता था यार, थोड़ा सा यहाँ पर मैं मतलब एंगल बनाता था, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा कुछ आर्क बनाता था, ऐसे कुछ करता था। अब मैं इस बार क्या कर रहा हूँ, मान के चलो बाय the way ये मेरे पास सर्कल का रेडियस है, ये है मेरे पास वन यूनिट का। अब बाय the way जैसे यहाँ पर आर्क की लंबाई कभी दो यूनिट ढाई यूनिट कुछ भी हो सकती है। अब एक चीज़ बताओ, ये यहाँ पर यहाँ पर एंगल बन रहा है, यहाँ पर कोई एंगल बन रहा होगा भाई, यहाँ पर कोई एंगल बन रहा है, तो अगर ये मान के चलो ये पूरा ऐसे घूमा, अगर मैं यहाँ पर भी एंगल बनाने की बात करता हूँ कि अगर मेरा यहाँ पर भी कोई एंगल बनता है ऐसे सर्कल में, सर्कल में जो एंगल बनेगा ना, कहीं ना कहीं जो पूरा जो एंगल बन रहा है नहीं, सर्कल के अंदर एंगल बन रहा है, ये क्या बन रहा है, तीन सौ साठ डिग्री एंगल बन रहा है, है ना। ये जो पूरा एंगल सर्कल में जो एंगल बनता है पूरा वो होता है 360 डिग्री का, ठीक है। तो यहाँ पर 360 डिग्री का जो एंगल तो होता है, तो यानी कि जो सर्कल में जो मैं बात करूँ, अगर मुझे पता करना है दो मिनट के लिए कि सर्कल में ये मेरे पास सर्कल है, इस सर्कल का सर्कमफ्रेंस कितना है, यानी ये जो मेरे पास पूरा सर्कल का आर्क है इसकी लंबाई कितनी है। तो मैंने यहाँ लिखा कि सर लेंथ ऑफ आर्क, अगर मैं लेंथ ऑफ आर्क बात करूँ तो यह जो सरकम का सर्कमफ्रेंस होता है ना वो होता है टू पाई आर, सरकम का सर्कमफ्रेंस होता है टू पाई आर, ठीक है, टू पाई आर हो जाएगा। तो सर्कल का सर्कमफ्रेंस बराबर टू पाई आर हो जाएगा। अच्छा, तो यानी टू पाई पर क्योंकि यहाँ पर तो रेडियस कितना है वन है, क्योंकि मैंने कहा जब भी मैं रेडियन की बात करता हूँ तो हम सर्कल का रेडियस क्या लेंगे, वन लेंगे, तो आर की जगह तो वन आ जाएगा, तो हो जाएगा टू पाई, ये हो जाएगा टू पाई। थोड़ा समझने की कोशिश करो, यानी अगर मैं यहाँ पर ऐसे छोटा सर्कल बनाता हूँ ऐसे, और मैं बोलता हूँ बेटा कि यहाँ पर बन रहा दो, कि मैंने बोला कि इसकी लंबाई है पाँच, तो तुम बोलोगे यहाँ भी एंगल बनेगा पाँच रेडियन का। हम ऐसे तो बोलते थे, जो लंबाई इस आर्क की होती थी उतना ही रेडियन का यहाँ पर एंगल बनता था। अब अगर जब ये पूरा घूम गया, ये जब पूरा घूम गया तो यानी कि इसका मतलब क्या है, अगर ये पूरा घूम गया यानी जितनी लंबाई इस पूरे जितनी लंबाई इस आर्क की होगी, जितनी लंबाई इस आर्क की होगी उतना रेडियन का यहाँ पर एंगल बनेगा, है ना, उतना रेडियन का यहाँ पर एंगल बनेगा। तो यहाँ पर जो हम बोलते हैं कि हम बोलते हैं ना एंगल इन रेडियन ना, हम जहाँ पता है ना मैं, चलो मैं यहाँ पर लिख ही देता हूँ इधर कि angle in radian, angle in radian, जो एंगल इन रेडियन बराबर हमारे पास क्या आता है, जो एडन एंगल बराबर length of arc, length of arc है ना, लेंथ ऑफ आर्क यही तो है कि एंगल इन रेडियन बराबर लेंथ ऑफ आर्क, ठीक है। अब जब हमने क्या देखा लेंथ ऑफ आर्क, तो यानी एंगल इन रेडियन कितने का बन रहा है, एंगल इन रेडियन इन, मैं लिखता हूँ यहाँ पर one revolution, in one revolution बोलने मतलब क्या है, अब जब यहाँ पर ये आर्क मतलब आर्क ऐसे पहले आर्क था, ये पहले आर्क था ऐसे ना, अब ये घूम घूमते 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 दोबारा ये आर्क, ये पहले लाइन थी, हम रेडियस है, फिर अब रेडियस घूमते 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 दोबारा वहीं पर आ गया, दोबारा वहीं पर आ गया। तो क्या किया इसने, दोबारा घूम के वहीं आ गया ना, तो इसने भी एक चक्कर लगाया, तो वन है ना, वन कंप्लीट रिवोल्यूशन, जिस तरह इसने एक चक्कर लगाया तो हमने कहा इसने एक चक्कर लगाया मतलब क्या बना भाई, तो भैया मतलब यहाँ पर बना 360 डिग्री का एंगल, 360 डिग्री का एंगल बना, हमने बोलते एक रिवोल्यूशन में। अब ये भी तो उतना ही एक ही घूम रिवोल्यूशन घूम रहा है, उतना ही घूम रहा है, तो ये क्या करेगा, एक रिवोल्यूशन में जो एंगल बनाएगा, पर यहाँ एंगल डिग्री में नहीं आएगा, यहाँ एंगल आएगा इन रेडियन, ठीक है। तो यहाँ पर जो एंगल बनाएगा ये, तो ये इसका जो यहाँ पर जो एंगल बनता है ना किसके बराबर होता है, जो आर की लंबाई होती है। पर जब एक बार पूरा घूम गया उस टाइम are की लंबाई कितनी आ रही है, उस टाइम are की लंबा लंबाई आ रही है टू पाई, कितनी आ रही है, टू पाई। थोड़ा देखने की कोशिश करो यहाँ पर। तो जब ये यहाँ पर सर्कल में एक बार में पूरा घूम जा रहा है तो ये आर की लंबाई आ रही है टू पाई, और, और जितनी आर की लंबाई होती है उतना मेरा यहाँ पर एंगल होता है। तो यहाँ पर जो एंगल यानी कि जो एंगल है यहाँ पर ये मेरा टू पाई है, एंगल कितना है टू पाई। मतलब यहाँ क्या देख रहे हैं, यानी कि वन कंप्लीट रिवोल्यूशन में जो यहाँ पर एंगल बन रहा है, जो यहाँ पर एंगल बन रहा है मतलब एंगल बन रहा है थीटा बन रहा है ना, जो यहाँ पर थीटा बनेगा वो बनेगा दो पाई के बराबर। और यहाँ पर जब एक पूरा चक्कर लगाएंगे जो एंगल बनेगा, जो थीटा बनेगा वो बनेगा 360 डिग्री के बराबर। थोड़ा सा कोशिश कोशिश करो समझने की कि जब ये लाइन ऐसे घूमते घूमते दोबारा वहीं पर आ गई तो वो एंगल बना रही 360 डिग्री का, और यहीं पर जब ये सर्कल के अंदर ये आर्क रेडियस घूम रहा है दोबारा वहीं पर आ गया तो उस टाइम जो एंगल बनेगा वो बनेगा दो पाई का, क्योंकि जितना रेडियन जितना रेडियन का एंगल होगा उतनी आर की लंबाई होती है, तो क्योंकि आर की लंबाई दो पाई है तो यानी एंगल बनेगा दो रेडियन का। तो ये एक चक्कर में एंगल बना रहा है 360 डिग्री का, और ये एक चक्कर में एंगल बना है, एंगल बना रहा है दो पाई का।
तो इसका मतलब हम यहाँ पर एक चीज़ देख रहे हैं कि ये यहाँ पर जो थीटा की वैल्यू आ रही है एक चक्कर में 360 डिग्री, और यहाँ पर जो थीटा की वैल्यू आ रही है एक चक्कर में वो आ रही है दो पाई। इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर कि जो मेरा ये टू पाई बराबर हो जाएगा, ये जो टू पाई बराबर क्या हो जाएगा 360 डिग्री का। और अगर हम दोनों में टू का डिवाइड देना तो क्या हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा, यानी पाई बराबर क्या आ जाएगा 180 डिग्री। ये आपको समझना होगा, ये बहुत ही बड़ा रिलेशन है ये वाला कि पाई बराबर हमारा क्या आ गया 180 डिग्री, यानी कि एक पाई की जो वैल्यू होती है अभी तक आप पता नहीं था, अभी तो आप बोलते कि पाई की वैल्यू क्या होती है बाईस बटे सात होती है, अभी तो हम लोग यही मानकर चलते थे। यानी अब हमने क्या देखा, जो हमारी पाई की वैल्यू हो गई ना वो हो गई हमारे क्या 360 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारे पास पाई की वैल्यू आ गई वो 360 डिग्री आ गई, ठीक है। यानी पाई का मतलब था रेडियन, है ना, इतना रेडियन ये हमारे पास था, यानी कि ये इतना रेडियन एंगल, मैंने यहाँ बोलते थे कि इतना डिग्री एंगल बनाएगा, और यहाँ बोल सकते हैं हम ये इतना रेडियन है, इतना रेडियन है, टू पाई रेडियन, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ टू पाई रेडियन, मतलब टू पाई ये डिग्री है ना, तो टू पाई मतलब टू पाई बराबर इतना ना, तो पाई बराबर 160 डिग्री, यानी कि मैं बोल सकता हूँ अगर, यानी ये चीज़ आपको अपने दिमाग को रट्टा बैठाकर बैठ बैठ लीजिए कि पाई बराबर 180 डिग्री होता है, यानी कि पाई रेडियन, पाई रेडियन बराबर होता है हमारा 180 डिग्री। पाई रेडियन की वैल्यू क्या होती है, 180 डिग्री होती है, है ना। पाई बराबर 180 डिग्री हो, चाहे बोलो पाई रेडियन बराबर 180 डिग्री। अब अगर पाई रेडियन की वैल्यू 180 डिग्री होती है, यानी अगर अब मुझे निकालना है एक रेडियन, क्या निकालना है एक रेडियन, तो एक रेडियन निकालने के लिए ये डिवाइड में आ जाएगा, तो जो एक रेडियन की वैल्यू आएगी ना वो आएगी 180 डिग्री अपॉन में पाई। अगर मुझे एक रेडियन की वैल्यू निकालनी है तो 180 डिग्री अपॉन में पाई आ जाएगा। और जब यहाँ पर आप क्या करोगे, अगर एग्जैक्टली मतलब एक रेडियन बराबर 180 डिग्री अपॉन में पाई आता है, और अगर आप पाई की वैल्यू पुट करते हो, जो भी हमारे पास क्या होती है ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन हम बोलते हो या थ्री पॉइंट वन फोर होता है ना, तो अगर यहाँ पर हम पाई की वैल्यू पुट करें, अगर यहाँ पर हम पाई की वैल्यू पुट कर दें यहाँ पर ना, तो जो सोल्व करने पर आएगा, मैं अप्रोक्सीमेटली बताता बेटा आप, आपको कि fifty seven degree, fifty seven degree, ठीक है, और 16 मिनट अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्स है ना, 16 मिनट के आसपास, ऐसे मिनट है अप्रोक्स आएगा, ठीक है। क्या ध्यान रखना आपको यहाँ पर, ये ध्यान रखना, देखो यहाँ तो मैंने रिलेशन बताने की कोशिश की थी, बस आपको अगर कुछ थोड़ा यहाँ समझ नहीं आया ना, पर आप एक चीज़ समझ लो कि हमारे पास जो पाई बराबर होता है वो, यानी कि पाई रेडियन बराबर 180 डिग्री होता है, यानी जो पाई की वैल्यू होती है वो हमारी 180 डिग्री के इक्वल होती है, ये आप समझ लो यहाँ से, ठीक है। तो हमारे यानी एक आ, हम हम बोल सकते हैं कि हमारे पास जो एक रेडियन होता है, मैं यहाँ लिखना भूल गया, एक रेडियन, जो एक रेडियन बराबर होता है, है ना, एक रेडियन ना, एक रेडियन। तो एक रेडियन बराबर होता है हमारे पास 57 डिग्री और 16 मिनट के अप्रोक्स। ठीक है सर। अच्छा, अब जाहिर सी बात है यार, अगर आप एक रेडियन के यहाँ से वैल्यू निकाल सकते हो, अगर हमारे एक रेडियन बराबर ये होता है तो सेम क्या कर सकते हो, अगर हमारा पाई रेडियन बराबर ही होता है तो यहाँ से एक, जिस तरह आपने यहाँ से आपने एक रेडियन की वैल्यू निकाली, सेम वैसे यहाँ पर एक डिग्री वैल्यू निकाल सकते हो। क्या करो, 180 को इसके नीचे भेज दो, है ना, अरे पाई के अपॉन में एक सौ अस्सी भेज दो, क्या आ जाएगा, एक डिग्री की वैल्यू आ जाएगी। तो एक रेडियन बराबर 180 डिग्री अपॉन में पाई, तो अगर आपको एक डिग्री की वैल्यू निकालनी है, है ना, तो एक डिग्री वैल्यू निकालनी है तो 180 को नीचे भेज दो रेड पाई के, तो यानी कि पाई अपॉन में 180 रेडियन, पाई अपॉन में 180 रेडियन, यानी एक डिग्री जो बराबर होता है हमारा, एक डिग्री बराबर होता है पाई अपॉन में 180 रेडियन के, जबकि एक रेडियन बराबर होता है हमारा 180 डिग्री अपॉन में पाई के। ठीक है सर, थोड़ा सा ये चीज़ आपको बेसिक ध्यान रखना था। और ठीक है बस, और एक लास्ट चीज़ बेटा, ये हो गया ना, ये, ये हमारी बात खत्म हो गई फिनिश। और एक लास्ट थोड़ा सा एक टॉपिक रह गया, वो टॉपिक ये है कि कुछ, कुछ छोटी छोटी चीज़ें हम बता सकते हैं। जैसे कि मैं बात करता हूँ, जैसे मैं बात करता हूँ यहाँ पर बेटा, अ, मैं डिग्री की, जैसे मैं बोलता हूँ, अगर मैंने कहा वन, चलो मैं यहाँ बात करता हूँ डिग्री की, मैं यहाँ पर बात करता हूँ डिग्री की, ठीक है। अब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ रेडियन में, मैं यहाँ बात कर रहा हूँ रेडियन में। तो अभी मैंने आपको बताया कि जब मैं बात करता हूँ पाई होता है रेडियन में, तो बेटा पाई की वैल्यू किसके कितने के बराबर होती है सर, पाई की वैल्यू कितने के बराबर होती है, 180 डिग्री के। अगर पाई की वैल्यू कितने के बराबर होती है, 180 डिग्री के बराबर होती है, ठीक है। पाई की वैल्यू होती है 180 डिग्री के बराबर। और अगर आप समझो ना पाई की वैल्यू 180 डिग्री के बराबर होती है, अब एक चीज़ हो जाएगा, देखिए बाय the way अगर यहाँ पर करो आप, जैसे आप क्या करो, इसको इसमें टू को डिवाइड करो, एक काम करो इसमें टू को डिवाइड करो, अगर आप इसमें टू का डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, 90 आएगा ना, क्या आएगा 90 डिग्री। कितना आएगा सर, 90 डिग्री। इसमें टू का डिवाइड किया तो इसमें टू का डिवाइड करो यानी पाई बाई टू, ये तो है पाई बाई टू, है ना, ये, है ना, ये तो समझे हम कि नाइन्टी टू का डिवाइड करो तो पाई बाई टू, यानी कि पाई बाई टू की वैल्यू होती है 90 डिग्री। ध्यान देना, अभी तो तुम सिंपल मान रहे पाई के मतलब, अभी तक तुम पाई की वैल्यू 22.7 बोलते थे ना, पर जब रेडियन की बात करते हैं रेडियन की, तो रेडियन में पाई की वैल्यू होती है पाई बाई टू। अच्छा, आप किसी में कुछ भी कर सकते हो आप, जैसे मान के चलो, जैसे इसे अगर 180 में पहले 2 का डिवाइड किया, ये जरा 180 में 3 का डिवाइड करना, अगर 180 में 3 का डिवाइड कर दो कितना आएगा, 60 डिग्री आएगा। तो पाई बाई थ्री का डिवाइड करो यानी पाई बाई तीन, यानी पाई बाई तीन की वैल्यू क्या होती है, 60 डिग्री। पाई बाई तीन की वैल्यू क्या होती है, 60 डिग्री। मतलब ये यहाँ पर रेडियन है, यहाँ पर ये डिग्री में है, ठीक है। ऐसे ही अगर इसका इसमें 4 का डिवाइड करोगे आप, 4 का डिवाइड सर यानी वन एट्टी अपॉन में फोर है ना, तो फोर, फोर का डिवाइड करने में सर कितना आएगा, ये आएगा 45 डिग्री। कितना आएगा सर, 45 डिग्री, ठीक है। तो 45 डिग्री यानी बेटा इसमें पाई का डिवाइड करो, पाई में किसका डिवाइड, 4 का, तो पाई बाई फोर मतलब ये।
ठीक है, ऐसे ही अगर इस किसमें किसका डिवाइड करो, फाइव का, वन एट्टी में अगर फाइव का डिवाइड करोगे I think thirty six degree degree आएगा। ठीक है, और किसका पाँच का डिवाइड, पाँच से पंद्रह, पाँच इकतीस, ये इसमें पा, पा, पाँच का डिवाइड ना तो पाई बाई पाँच। ठीक है, फिर एक काम करना, इसमें सिक्स का डिवाइड करना, वन एट्टी में सिक्स का डिवाइड करोगे थर्टी डिग्री आएगा, जब सिक्स का डिवाइड करो यानी पाई बाई सिक्स का मतलब होता है थर्टी डिग्री। ठीक है सर, ये कुछ बेसिक चीज़ें हमारे पास थी यार। ठीक है, और जैसे अगर आपको ना ये हो गया, और बच्चे बोलते हैं भैया ये तो हो गया, अब बच्चे बोलते हैं भैया एक सौ अस्सी सिखा दिया, आ, कहते भैया ज़रा बताना कि वो वो मतलब हमारा दो सौ सत्तर, एक सौ अस्सी बाद दो सत्तर भी आता है। तो मैंने कहा भाई तुम कुछ भी कर लो यार। ठीक है, जैसे तुम इसे कर लो कि अगर इसको टू सेवेंटी डिग्री बनाना है तो थर्टी को टू सेवेंटी बनाने क्या करना पड़ेगा, क्या बोलते हैं इसको, थर्टी तीन नंबर सत्ताईस ना, यानी थर्टी को आप किससे करोगे मल्टीप्लाई, नाइन से करोगे ना, किससे मल्टीप्लाई करोगे, नाइन से, ताकि तीन नंबर सत्ताईस हो जाएगा। देखो इसको नाइन से मल्टीप्लाई करना तो टू सेवेंटी डिग्री हो जाएगा, इसलिए इसको नाइन से मल्टीप्लाई करना नाइन से, है ना। तो देखो भैया क्या आएगा हमारा, थ्री का डिवाइड इसमें थ्री बार जाएगा, इसमें टू बार जाएगा, तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री टू जा सिक्स, क्या आ जाएगा थ्री पाई बाई टू आ जाएगा। अच्छा, और अगर किसमें बदलना है आपको, अगर आपको इसको तीन सौ साठ डिग्री में बदलना है तो इसको दो सौ गुणा कर दो, ये दो सौ दो सौ गुणा ये तीन सौ साठ डिग्री हो जाएगा, और इसको दो सौ गुणा कर दो, टू पाई, टू पाई का मतलब होता है थ्री सिक्सटी डिग्री। ये तो बेसिक मतलब आप कुछ भी निकाल सकते हो, बस आप जानते हो ना कि पाई बराबर एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो इसके बाद आप कुछ भी निकाल सकते हो। ठीक है सर, ये सर हमारा इस चैप्टर का हमारा बेसिक था थोड़ा सा, जो हमारा चैप्टर फर्स्ट है बेटा, ये हमारा इस चैप्टर का बेसिक था। और थोड़ा सा बेसिक बस लास्ट पॉइंट में एक लिख देता हूँ, जितना हमने पढ़ा उसके बिहाफ पर हम सा, सारा जो कंक्लूजन है ना वो हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि अगर मुझे रेडियन में निकालना है, अगर मुझे एंगल जो थीटा एंगल रेडियन में निकालना है, अगर रेडियन मेजर में निकालना है तो रेडियन मेजर में जो होता है हमारे पास pi upon one eighty into में डिग्री मेजर, इंटू में डिग्री मेजर। मतलब अगर मुझे कोई एंगल रेडियन में निकालना है तो पाई अपॉन वन एट्टी को मल्टीप्लाई कर देंगे डिग्री वाले एंगल से। सेम अगर मुझे कोई एंगल डिग्री में निकालना है, किसमें निकालना है, डिग्री में निकालना है, अगर डिग्री में निकालना है तो उल्टा कर देंगे, तो एक सौ एक सौ अस्सी अपॉन पाई को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, रेडियन मेजर से। किससे, रेडियन मेजर से। बेटा अगर मुझे कोई एंगल रेडियन में निकालना है, अगर मुझे कोई एंगल डिग्री में दे रखा है और रेडियन में निकालना है तो पाई अपॉन वन एट्टी को मल्टीप्लाई कर देंगे डिग्री वाले एंगल से। और कोई एंगल रेडियन में दे रखा है और डिग्री में निकालना है तो एक सौ अस्सी अपॉन पाई को मल्टीप्लाई कर देंगे उस रेडियन मेजर से। ठीक है बेटा, काफ़ी ये मतलब आपकी अलेवंथ की चैप्टर थर्ड की पहली क्लास थी, थोड़ा सा एकदम बेसिक वाली क्लास थी। काफ़ी डाउट्स हो सकते हैं, मे भी आपके होंगे, कोई डाउट हो बेटा कोई नहीं, आप कमेंट सेक्शन में पूछ दीजिएगा। बाकी हमारे बच्चों को व्हाट्सअप ग्रुप है ही, बच्चे हमें वहाँ पर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सर, अभी तो ये भी बेसिक किया हमने अभी, है ना। नेक्स्ट क्लास में एक्सरसाइज 3.1 करेंगे। मिलेंगे नए नए लेक्चर में नए दिन के साथ। तब तक के लिए सर जय हिंद, जय भारत।